Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. एक नई जर्नी स्टार्ट करते हैं। क्लास 10 Civics जो है, class 10 civics का जो पहला चैप्टर है वो आप इस वीडियो लेक्चर से पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। और यह जो वीडियो होने वाला है स्पेसिफिकली आपको चैप्टर की थीम बताने वाला है कि आखिर चैप्टर किस बारे में है, हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अब देखिए, क्लास 10th पहला चैप्टर जो है Civics का वो क्या है, power sharing. Power sharing क्या होता है, मतलब हम पावर को शेयर कर रहे हैं। Simple, the title is self explanatory, जो अपने आप को खुद ही एक्सप्लेन कर रहा है कि पावर को शेयर करना। अच्छा, आप दो मिनट के लिए अगर हम रुकें, क्लास 9th से हमने जो हमारी बुक पढ़ना स्टार्ट करी, जो बुक का पार्ट 2 आप पढ़ रहे हो, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स। अब देखो, democratic politics, civics, political science, हम क्या कर रहे हैं, सभी को अल्टरनेटिवली यूज कर लेते हैं, ठीक है, सिनोनिम्स की तरह इस्तेमाल कर लेते हैं कि हाँ कुछ भी बोल दो। टेक्निकलिटी में अगर आप जाओगे ना तो टेक्निकल डिफरेंसेस होते हैं, technical differences in the sense हर चीज का एक मीनिंग होता है, इसीलिए उस चीज को उस नाम से जाना जाता है। खैर, अभी हम उसमें ना घुसते हुए अभी क्या ध्यान रखें, हम सिंपल सी चीज ये ध्यान रखें कि Civics कह लो, पॉलिटिकल साइंस कह लो, वो जो आप पढ़ रहे हैं तो उसमें आपने क्लास नाइन्थ सिक्स सेवन्थ एट्थ में भी पढ़ा है। क्लास नाइन्थ में आपने डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स जो थीम है वो उसको स्पेसिफिकली पढ़ा, आपने डेमोक्रेसी को समझा, आपने देखा कि डेमोक्रेसी के साथ साथ में कॉन्स्टिट्यूशन कितना इंपॉर्टेंट होता है। कॉन्स्टिट्यूशन के अलावा आप देखोगे तो उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर राइट्स है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या है, सेटअप दिया है कंट्री का कि chief minister, prime minister, president, judiciary, ये सारा सब कुछ। लेजिस्लेचर के बारे में पढ़ा, लोकसभा, राज्यसभा, ठीक है। तो आपने पॉलिटी वाला जो पार्ट होता है ना वो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ लिया, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट 1 की बुक में। अब अगर उसी कंटिन्यूएशन में आप क्लास 10th में आ गए हो, ठीक है, स्वागत है आपका, तो क्लास 10th की आप बुक को देखते हो ना, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट 2, तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, वहां जो चैप्टर्स देखोगे आप, power sharing, federalism, gender, religion and caste, outcomes of democracy, challenges to democracy, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज। तो अब ये जो आप चैप्टर्स देखने वाले हो क्लास 10th की बुक में, क्लास 10th की Civics की बुक में, to be more specific democratic politics part 2 में जो चैप्टर्स देखने वाले हो, ये चैप्टर्स क्या है, ये पॉलिटी का पार्ट नहीं है, लेकिन क्या है, मतलब ये चैप्टर्स आपको एक डायमेंशन दिखाते हैं, ठीक है। आप कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ते हो तो कॉन्स्टिट्यूशन जिस, अ, कह सकते हैं कि सर्कमस्टांसेस में कॉन्स्टिट्यूशन काम कर रहा है ना, उन सर्कमस्टांसेस को समझना होगा, थीम्स को समझना होगा। मजेदार चैप्टर होंगे, हर चैप्टर में आपको एक क्या कह सकते हैं कि ऐसे एक विंडो खुलेगा, हाँ कि ये भी इस डायमेंशन से भी सोचा जाना चाहिए। Civics जो है सिर्फ प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और इनके आर्टिकल और कह सकते हैं इनकी पावर्स और इनके फंक्शंस को याद करने तक सीमित नहीं रखना है, ठीक है। तो क्लास 10th की Civics बिलीव मी मजेदार होने वाली है, बहुत सारी चीजें आप नई नई जानोगे। अब इस वीडियो की, इस चैप्टर की स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स की बुक में आपको ये जो चैप्टर मिल रहा है power sharing, क्या बताया हमने कि the title is self explanatory, power को शेयर किया जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे power sharing, ये शब्द सुनते से आपके मन में क्या विचार आए, सोचो, ठीक है, दो मिनट के लिए समय दिया आपको, सोचो। Power sharing सुनते समय ऐसा लगता है कि हाँ पावर को आप बांट दे रहे हैं। अब जब पावर को बांट देंगे तो पावर कम होगी ना, बांटने से चीजें बढ़ती है, खुशियां के अलावा, ठीक है, खुशियां बांटोगे बढ़ेगी, बाकी बांटने से चीजें कम हो जाती ना। तो वैसे ही पावर को जब आप शेयर कर दोगे तो पावर तो कम हो जाएगी, तो power sharing क्या हो जाएगा, हमें ऐसा लगता है power sharing एक नेगेटिव कंसेप्ट है, लेकिन power sharing नेगेटिव कंसेप्ट नहीं है। Power sharing क्या है, एक तरह से एक पॉजिटिव कंसेप्ट है। क्यों? क्योंकि पावर को शेयर करने से डेमोक्रेसीज बेहतर तरीके से काम करती है। सवाल यह आता है पावर किसके बीच में शेयर करना है। देखो मैं आपको इस वीडियो में थीम बताने वाला हूं चैप्टर की, क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं, आखिर चैप्टर किस बारे में, किस किस तरह से पढ़ेंगे वो बताने वाला हूं। तो पावर को शेयर करने से हम क्या बात कर रहे थे, पावर को शेयर करने से डेमोक्रेसी बेहतर परफॉर्म करती है, अच्छी तरह से काम करती है। क्यों और कैसे, क्यों और कैसे, तो इस चीज को समझाने के लिए ये सारे टॉपिक्स हैं हमारे पास में, ठीक है। चैप्टर के एंड तक पहुंचते पहुंचते, फॉर्म्स ऑफ power sharing तक पहुंचते पहुंचते इस चीज की आपको क्रिस्टल क्लैरिटी हो जाएगी कि power sharing से किस तरह से चीजें बेहतर होती है, ठीक है। Power sharing is good, ये कैसे, ये मतलब क्यों डिजायरेबल है, क्या इसका पॉजिटिव इंपैक्ट है, मतलब शेयर करने से खुशियों के अलावा सारी चीजें तो घटती है, तो power sharing से डेमोक्रेसी बढ़ती कैसे है, डेमोक्रेसी बेहतर कैसे होती है, तो चैप्टर के एंड तक आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। एक एक टॉपिक से समझेंगे। तो हम क्या करेंगे, power sharing का जो आइडिया है ना उसे दो कंट्रीज के कंटेक्स्ट में समझेंगे। एक कंट्री वो, मतलब ऐसा बोलते हैं ना राम और श्याम, एक राम था, राम आ, क्या कह सकते हैं, राम पंचुअल था, राम और श्याम पंचुअल नहीं था, और फिर दोनों की कहानी से समझा दिया जाता है। देखो पेडागॉजी की अगर हम बात करें तो सिंपल वही जो नर्सरी क्लास में आप सीखते आते हो ना, उसी तरह से चीजों को पढ़ो। तो वैसे हम अगर देखें कि power sharing सही है या गलत है, तो power sharing Belgium के एग्जाम्पल से और power sharing श्रीलंका के एग्जाम्पल से, कहीं पे power sharing हुई थी, कहीं पे power sharing नहीं हुई थी, ठीक है। तो दोनों कंट्री में क्या प्रॉब्लम्स थी, power sharing कैसे हुई, क्यों नहीं हुई, ठीक है, और हुई तो कैसे करी गई, उसका क्या एडवांटेज रहा, डिसएडवांटेज रहा, वो सारी चीजें हम यहां समझेंगे, ठीक है। बेसिकली अगर आप देखोगे तो यहां तो कंट्रीज के कंपोजिशन को ही समझते हो आप इस टॉपिक में। अगला टॉपिक जो आपका Majoritarianism in Shri Lanka, तो इस टॉपिक में आप ये देखोगे कि power sharing यहां नहीं हुई थी, यहां मेजोरिटेरियनिज्म को फॉलो किया गया था। मेजोरिटेरियनिज्म क्या है, श्रीलंका में क्यों मेजोरिटेरियनिज्म को फॉलो किया, वो सारी चीजें हम यहां पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में क्या, Accommodation in Belgium, तो बेल्जियम में पावर शेयर किया गया था, मतलब बेल्जियम में क्या है कि जो बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन था उसको आप देखोगे तो बेल्जियम में क्या है, अकोमोडेशन होता है। एथनिक कंपोजिशन मतलब क्या होता है, तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। एथनिक कंपोजिशन मतलब कि वहां पे लोग जो रह रहे हैं, ठीक है, उनकी एथनिसिटी क्या है। एथनिसिटी क्या होता है, तो एथनिसिटी मतलब कि लोग अपने आप को एक शेयर्ड कल्चर से कनेक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम रिलीजन को अपना कल्चर मानते हैं, ठीक है, हम रिलीजन को एक शेयर्ड कल्चर मानते हैं। कैसे कि एक ही धर्म को मानने वाले लोग नेचुरल है कि वो एक साथ दिखते हैं हमें, ठीक है। एक ही कास्ट को, कास्ट भी एक क्या हो गया आपका एक शेयर्ड कल्चर हो गया, तो एक ही कास्ट के जो मतलब एक ही कास्ट के जो लोग हैं वो सब क्या है, वो कहीं ना कहीं अपनी कास्ट के बीच में आपस में ज्यादा कनेक्टेड, क्लोज नेटेड होते हैं when compared with the people belonging to other caste, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि एथनिक कंपोजिशन बेल्जियम श्रीलंका का देखोगे, श्रीलंका में उस एथनिक कंपोजिशन में क्या डाइवर्सिटी थी, सिन्हालाज, ठीक है, तमिल्स और मेजोरिटेरियनिज्म की स्टेप पॉलिसी को अडॉप्ट किया गया, उसका क्या इंपैक्ट हुआ। वही बात करते हैं बेल्जियम की, तो बेल्जियम में अकोमोडेशन हुआ तो वो अकोमोडेशन पॉजिटिव रहा, नेगेटिव रहा, कैसे हुआ वो हम यहां देखेंगे। अब लास्ट में इसी टॉपिक के अंदर एक सब टॉपिक जो निकल के आता है, why power sharing is desirable, और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। जी हाँ, थ्योरी पार्ट पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, तो why power sharing is desirable, इस टॉपिक को भी हम क्या करेंगे, तसल्ली से पढ़ेंगे, ठीक है, इस टॉपिक को भी तसल्ली से पढ़ेंगे एक वीडियो में कि why power sharing is desirable, moral reason, prudential reason, वो समझेंगे। और लास्ट में ये जो टॉपिक है फॉर्म्स ऑफ power sharing, तो देखो अभी आपको क्या लग रहा है power sharing मतलब क्या है, तो अभी तक अगर आपने इतना समझ लिया है कि अलग अलग ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर करना, तो वो तो एक फॉर्म ऑफ power sharing है, लेकिन पावर अलग अलग तरह से की जाती है, पावर अलग अलग लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में भी की जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे रही है, फेडरलिज्म हो गया, ठीक है। फिर क्या होता है, पावर अलग अलग गवर्नमेंट के अंदर भी अलग अलग पावर तरीके से शेयर किया जाना चाहिए, जैसे एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशियरी, तो अलग अलग ऑर्गन्स के बीच में पावर शेयर होना चाहिए। तो जो different forms of power sharing है ना, वो हम समझेंगे। पॉलिटिकल पार्टीज आपस में पावर शेयर करती है, वो इस टॉपिक में हम क्या करने वाले हैं, फॉर्म्स ऑफ power sharing वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, समझेंगे। तो मैं ये उम्मीद करता हूं अब आपको एक बड़ी पिक्चर जो है, ठीक है, वो समझ में आ गई कि आखिर चैप्टर क्या है, चैप्टर में हम कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो प्यारा सा चैप्टर होने वाला है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, इन पांच टॉपिक्स में, पांच वीडियो लेक्चर्स में आपका चैप्टर समराइज कर देंगे। समराइज क्या कहना है इसे, आ, मतलब पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आपके दिमाग में एक मोटा माटी पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि आखिर चैप्टर किस बारे में है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक रफ आइडिया मिल गया इस इंट्रोडक्टरी वीडियो से। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में इस प्यारे से चैप्टर का पहला टॉपिक जो है Belgium and Shri Lanka. अब बेल्जियम और श्रीलंका ये क्यों पढ़ रहे हैं, पहला सवाल। तो देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको power sharing के बारे में बताया था और मैंने बताया था कि power sharing एक कंसेप्ट होगा। अब इस कंसेप्ट को हम कहानी से समझेंगे, तो कहानी के लिए कैरेक्टर्स चाहिए रहते हैं। तो हमारे जो कैरेक्टर्स हैं वो कौन है, बेल्जियम और श्रीलंका। बिना घुमाए सीधी सी बात बताऊं तो हम बेल्जियम और श्रीलंका की एथनिक कंपोजिशन को देखेंगे। एथनिक कंपोजिशन क्या होता है बताऊंगा अभी, ठीक है। बेल्जियम और श्रीलंका के एथनिक कंपोजिशन को देखेंगे और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि power sharing का क्या रोल होता है दोनों जगह, ठीक है, दोनों ही केसेस में, दोनों ही केसेस में क्या सिचुएशन थी, क्या टेंशन्स थे, किस तरह से दोनों ही देश का डेमोग्राफी को अगर आप समझोगे, वहां के लोगों को समझोगे, आप कंपोजिशन को समझोगे, तो आपको एक आइडिया समझ में आएगा कि हाँ power sharing क्यों चाहिए, power sharing क्या है, कैसे होगी, वो सारी चीजें, ठीक है। तो बेसिकली इस वीडियो में आपको दोनों ही कंट्री का एथनिक कंपोजिशन समझ में आएगा। तो अब एथनिक कंपोजिशन की बात करते हैं। What do you understand by ethnicity, ठीक है। एथनिक का मतलब क्या होता है, तो एथनिक का मतलब यह होता है कि it is a division based on the shared culture, ठीक है। Division based on the shared culture मतलब क्या है कि अगर हम देखते हैं कि एक भीड़ है, ठीक है, बहुत सारी जनता जनार्दन है, तो अब क्या होता है उस भीड़ में आप जैसे देखेंगे तो भीड़ में क्या होता है कि लोग ये देखते हैं कि वो किसको, किसके साथ सिमिलर है, किसके साथ सिमिलर नहीं है। अब इन तीनों को ऐसा लगेगा कि इन तीनों का रिलीजन एक है, तो इनके इनके बीच में क्या हो गया, एक शेयर्ड कल्चर हो गया, ठीक है, एक शेयर्ड कल्चर हो गया कि तीनों का धर्म एक है। इन तीनों को ऐसा लगता है इन तीनों का धर्म एक है, तो इन तीनों के बीच में क्या हो गया, शेयर्ड कल्चर हो गया, फाइन। तो इस तरह से क्या है कि अब क्या हो रहा है, अब ये तीन एक रिलीजन ए के लोग हैं, ये तीन जो है रिलीजन बी के लोग हैं, तो उन्होंने क्या कर दिया कि हम रिलीजन ए हैं, तुम रिलीजन बी हो, तो हम दोनों एक दूसरे से अलग हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया, डिवीजन हो गया, हुआ। तो ये अब जब क्या कर रहे हो, अब क्या हो रहा है कि इस तरह से जब आप ये कंसीव कर लेते हो कि आपका आ, मतलब आपका जो शेयर्ड कल्चर है वो आपके लोगों के साथ आप शेयर कर सकते हो, तो आप क्या करते हो, एक कम्युनिटी बनाते हो, एक कम्युनिटी बनाते हो, एक आइडेंटिटी बना लेते हो, फाइन। तो एक आइडेंटिटी ऐसे बन गई, दूसरी आइडेंटिटी ऐसे बन गई है। तो उसी तरह से देश में मल्टीपल बेसिस पर अलग अलग एथनिसिटी बन सकती है। जैसे एथनिसिटी को अगर हम लैंग्वेज के बेसिस पर देखें तो लैंग्वेज के बेसिस पर हिंदी बोलने वाले लोग अपने आप को एक शेयर्ड कल्चर का पार्ट मानेंगे। मतलब ऐसा होगा ना कि उन्हें ऐसा लगेगा कि यार मैं हिंदी बोल पा रहा हूं, ये हिंदी बोल पा रहा है, हम दोनों एक दूसरे को समझ पा रहे हैं। कोई दूसरी लैंग्वेज बोल रहा है, ठीक है, कोई दूसरी लैंग्वेज बोल रहा है, मान लो फॉर एग्जांपल तमिल बोल रहा है, तो ऐसा लगेगा कि यार हम दोनों के बीच में कॉमननेस है और हम दोनों के बीच में, तमिल और हिंदी वाले के बीच में कॉमननेस नहीं है, तो शेयर्ड कल्चर नहीं देखने को मिलेगा। अब फिर वहीं पर अगर रिलीजन की बात कर लें हम, तो अब कोई हिंदू है तो वो हिंदू हिंदू क्या देखेंगे कि हम दोनों हम दोनों के बीच में एक शेयर्ड कल्चर है। मुस्लिम्स हैं तो मुस्लिम मुस्लिम ये देखेंगे हम दोनों के बीच में एक शेयर्ड कल्चर है। तो क्या हो रहा है यहां पर कि एथनिसिटी के बेसिस पे आप देखोगे तो कंट्री में अलग अलग डिवीजन हो सकता है, अलग अलग ग्रुप्स हो सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि country is composed of different ethnic groups. यहां तक कहानी समझ में आई? यहां तक कहानी समझ में आई? अब जितना भी समझाया कुछ भी समझ नहीं आया तो भी एक चीज समझ लो, क्या कि अगर हम बात करते हैं श्रीलंका और बेल्जियम की, वो हम power sharing के कंटेक्स्ट में समझेंगे। श्रीलंका जो है वहां का एथनिक कंपोजिशन अपने आप में एक अलग है, बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन अपने आप में अलग है। इनफैक्ट श्रीलंका के अंदर आपको अलग अलग एथनिक ग्रुप देखने को मिलेंगे, बेल्जियम के अंदर आपको अलग अलग एथनिक ग्रुप देखने को मिलेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं बेल्जियम से। अब बेल्जियम क्या है, ठीक है, तो बेल्जियम और श्रीलंका की अगर बात करें, छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से नन्हे नन्हे से मुन्ने मुन्ने से देश हैं, दिखेंगे नहीं मैप पे, इतने छोटे हैं। तो बेल्जियम ये यहाँ है, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड, लग्जमबर्ग उनके बीच में, ठीक है। और श्रीलंका देखोगे तो ये हमारा प्यारा पड़ोसी देश, इंडिया का मैप लेने जाओगे श्रीलंका का फ्री में मिल जाएगा। तो वहां पे क्या है, ये ये श्रीलंका यहाँ पे है, ठीक है। तो वर्ल्ड मैप पे आप जैसे देखेंगे तो ये बेल्जियम है, ये श्रीलंका है, ये दो देश हैं, इन दोनों देशों की कहानी पढ़ते हैं। मैप पे नहीं आएगा, घबराना मत, फाइन, मतलब मैप लगाने को नहीं आएगा आपको, मैप में बेल्जियम और श्रीलंका नहीं पूछा जाएगा। मैप लिस्ट जो रहती है वो क्लियरली बता दी जाती है सीबीएसई के द्वारा, हमें वही पढ़ना रहती है, ठीक है। बाकी जस्ट फॉर नॉलेज मैंने आपको आइडिया दे दिया। तो अगर हम बात करते हैं बेल्जियम की, अब एक सवाल देखो ये बन जाता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कहां से आएंगे, आसमान से नहीं गिरेंगे, बुक से ही गिरते हैं कि बेल्जियम जो है किन कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो इधर ये फ्रांस है यहाँ पे, ठीक है, बेल्जियम के यहाँ पे आप जैसे देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, फ्रांस, इसीलिए बेल्जियम में आप जैसे देखेंगे तो फ्रेंच लैंग्वेज बोलने वाले लोग मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप एथनिक कंपोजिशन की बात करते हैं तो एक पॉपुलेशन जो है फ्रेंच लैंग्वेज बोल रही है, ठीक है। वहीं जैसे अगर आप देखोगे तो ऊपर क्या है, नीदरलैंड है, ठीक है। तो नीदरलैंड में आपको क्या देखने को मिल जाएगा, यहाँ नीदरलैंड जो है तो नीदरलैंड के साथ बॉर्डर शेयर हो रही है बेल्जियम की। आप इधर जाएंगे तो इधर क्या है, जर्मनी है, जर्मनी के साथ बॉर्डर शेयर हो रही है, तो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन भी है वन परसेंट बेल्जियम में। फिर नीचे जाओगे तो यहाँ क्या है, लक्समबर्ग है, तो लक्समबर्ग भी एक छोटा सा देश है, प्यारा सा, गाड़ियां वाड़ियां बहुत जोरदार मिलती है वहां पे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि इन देशों के साथ में क्या हो रहा है, बेल्जियम अपनी बॉर्डर शेयर कर रहा है। एक छोटा सा देश है, हरियाणा के बराबर देश है हमारा, ठीक है, मतलब हमारे हरियाणा के बराबर ये छोटा सा देश है, ठीक। अब यहां का एथनिक कंपोजिशन की अगर बात करें तो 59% lives in the Flemish region and speak Dutch language. अब अगर हम बात करें तो ये जो येलो कलर दिख रहा है आपको, ठीक है, ये फ्लेमिश रीजन है, ठीक है। बेल्जियम के अलग अलग प्रोविंसेस को अगर हम बात करें तो ये फ्लेमिश रीजन है, ठीक है। तो मतलब ऊपर की जो नदर्न पार्ट की जो प्रोविंसेस है वो फ्लेमिश रीजन कहलाती है। फ्लेमिश रीजन में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है, डच लैंग्वेज बोली जाती है। ये ध्यान रखना है आपको, छोटी छोटी चीजें, ठीक है। तो फ्लेमिश रीजन में डच लैंग्वेज बोली जाती है और यहां पे 59% पॉपुलेशन जो है देश की रह रही है, मतलब majority of the population is living in Flemish region and the most important thing which you are required to know is the Dutch speaking population is in majority, ठीक है। अंडरलाइन करो दो तीन बार मेरी इस बात को, ठीक है, मतलब आपकी बुक में जो यहां लाइन लिखी है क्या कि फ्लेमिश रीजन में डच स्पीकिंग पॉपुलेशन रहती है जो कि मेजोरिटी में है कंट्री में। कंट्री की अगर बात करें तो कंट्री में मेजोरिटी में कौन है, डच स्पीकिंग पॉपुलेशन। आया समझ में, ठीक है। अब अगर आगे बात करते तो another forty percent, another forty percent people live in the Wallonia region, ठीक है। तो वेलोनिया कहां है, इधर नीचे आ जाओ, पिंक कलर वाला ये जो है, ये वाला जो रीजन है ये वेलोनिया रीजन है। यहां पे कितनी जनता जनार्दन रह रही है, चालीस प्रतिशत, फोर्टी परसेंट पॉपुलेशन वेलोनिया रीजन में रह रही है। और ये कौन सी लैंग्वेज बोलती है, फ्रेंच लैंग्वेज बोलती है। देखो लॉजिक के साथ खेलोगे बहुत आसानी से चीज समझ में आएगी। ऊपर नीदरलैंड है डच लैंग्वेज, नीचे फ्रांस है तो फ्रेंच लैंग्वेज वाले, नीचे नीचे वाला जो प्रोविंसेस रहेंगे उसमें फ्रेंच लैंग्वेज बोली जाएगी, स्वाभाविक, ठीक है। तो यहाँ पे क्या फोर्टी परसेंट पॉपुलेशन जो कि माइनॉरिटी में आ गई है, ठीक है, तो वो कौन सी लैंग्वेज बोलती है, फ्रेंच लैंग्वेज बोलती है, ठीक। फ्रेंच लैंग्वेज बोलने वाली पॉपुलेशन वेलोनिया वाले रीजन में रहती है। आगे समझ में, तो 59 और 40, एक परसेंट कहां गया, तो ये एक परसेंट जो है, तो वन परसेंट पॉपुलेशन जो आपको ईस्टर्न पार्ट में देखने को मिल रही है कंट्री के, जो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन है, ठीक है, जर्मनी से बॉर्डर टच हो रही है तो यहाँ पे जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन यहां भी रहती है बेल्जियम में, जो वन परसेंट है, बहुत ज्यादा माइनॉरिटी में है, ठीक है। तो remaining one percent of the Belgians speak German. आगे समझ में, जर्मन क्यों, क्योंकि जर्मनी से बॉर्डर टच हो रही है उधर। फिर क्या होता है, अब ये तो हमने कंट्री की बात कर ली, आया समझ में, ये हमने कंट्री की बात करी है, ध्यान रखना ये कंट्री में सिनेरियो है, कंट्री में कौन मेजोरिटी में, जल्दी से आंसर दो उधर से मन में, ठीक है। तो कंट्री में मेजोरिटी में डच स्पीकिंग पॉपुलेशन है। अब अगर हम कैपिटल की बात करते हैं, जैसे हमारा देश, ठीक है, हमारा देश, हमारे देश में क्या है, कैपिटल क्या है, दिल्ली। अब दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली की अलग एक स्थिति होगी और कंट्री की अलग स्थिति होगी। तो वैसे ही इनका जो देश है प्यारा सा बेल्जियम, बेल्जियम का कैपिटल हो गया ब्रसेल्स, ठीक है। तो in the capital city Brussels 80% people speak French while 20% are Dutch speaking. अब यहाँ पे उल्टा हो गया, ठीक है, ये उल्टा हो गया, ये चीज ध्यान रखना है, यहाँ पे इसमें ही कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट्स कि ब्रसेल्स जो है ना, ये ब्रसेल्स, तो यहाँ पे क्या है 80-20 का काम चल रहा है। 80-20 का कैसे काम चल रहा है कि 80% पॉपुलेशन जो है वो कौन सी लैंग्वेज बोल रही है, 80% पॉपुलेशन जो है वो फ्रेंच लैंग्वेज बोलती है, ठीक है, जो कि कंट्री में माइनॉरिटी में है। कंट्री में माइनॉरिटी में इन द सेंस कि कंट्री में मात्र 40% पॉपुलेशन क्या बोलती है, फ्रेंच बोलती है। लेकिन ब्रसेल्स जो कैपिटल सिटी है वहां पे 80% पॉपुलेशन फ्रेंच लैंग्वेज बोलती है, ठीक है, फ्रेंच लैंग्वेज बोल रही है, और बची जो 20% पॉपुलेशन है वो डच। तो डच जो कि पूरी कंट्री में क्या है, मेजोरिटी में है, ठीक है, कंट्री में मेजोरिटी में है, लेकिन वो कैपिटल सिटी में क्या है, माइनॉरिटी में है। मतलब ऐसे समझ लो कि इंडिया में अगर डच और फ्लेमिश, अ, मतलब डच और फ्रेंच बोलने वाले होते हैं तो पूरी कंट्री में ज्यादा डच बोलने वाले, लेकिन दिल्ली में, अ, डच बोलने वाले कम हो जाते हैं, ऐसे, ठीक है, समझ में आया ना कैपिटल सिटी का क्या खेल है। तो यहाँ पे डच लैंग्वेज, ठीक है, डच लैंग्वेज बोलने वाले जो है वो कितने हैं, वो 20% है। कहाँ की बात करें हम, कैपिटल सिटी की बात करें, ब्रसेल्स की। एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया, नंबरों का खेल है और यही लास्ट तक ध्यान नहीं रहता है स्टूडेंट्स को, तो मैं ये उम्मीद करता हूं आपको ध्यान होगा, एकदम छप गया, छपा, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, ये हमने क्या देख लिया, एथनिक कंपोजिशन देख लिया। अब हम देखेंगे कि ये जो एथनिक कंपोजिशन है जरा बढ़िया एकदम गुलदस्ता बना हुआ है। एथनिक कंपोजिशन के आगे अगर जाएंगे ना, तो ये एथनिक कंपोजिशन जो डाइवर्सिटी है, ठीक है, जो डिफरेंसेस हैं, तो देखो डिफरेंसेस और diversity are the part of life. एक ही एक कपड़े पहनते पहनते बोर हो जाओगे ना, तो कुछ कलरफुल होना चाहिए, है कलरफुल, लेकिन होता क्या है कि वो जो डिफरेंसेस रहते हैं तो एट टाइम्स डिफरेंसेस, डाइवर्सिटी और डिवीजन, ये सारी चीजें क्या लगे लगे आ जाती है, तो कंफ्लिक्ट्स भी हो जाते हैं, कंफ्लिक्ट्स भी हो जाते हैं, टेंशन भी डेवलप हो जाता है। आगे समझ में, जैसे हम देखते हैं कि क्या है कि हर धर्म की, अ, क्या की जानी चाहिए, रिस्पेक्ट की जाना चाहिए, हर धर्म के लोग होना चाहिए। लेकिन क्या होता है कि हम देखते हैं कि हर धर्म के जब लोग होते हैं ना, तो उनके बीच में टेंशन भी डेवलप होते हैं। फिर वहां पे आपको क्या करना होता है, वहां पे गवर्नमेंट का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है कि गवर्नमेंट कैसे, अ, कह सकते हैं पीस बनाए रखती है। तो सेक्युलरिज्म का कंसेप्ट वहां से निकल के आता है। खैर ज्यादा नहीं घुमाएंगे, वापस लाते हैं टॉपिक पे। तो यहाँ क्या है कि अब जैसे आप देखोगे तो डाइवर्सिटी है, ठीक है, वो डाइवर्सिटी के कारण टेंशंस डेवलप हुए हुए हैं। तो what are the reasons for tension, simple है। तो the minority French speaking community was relatively rich and powerful. तो जनसंख्या में कम है फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन, ठीक है, कंट्री में, लेकिन क्या है वो रिच और पावरफुल है। और डच स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है ना, तो उन्हें ऐसा लगता है कि यार वो जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ उसके बेनिफिट्स हमें क्यों नहीं मिले। जो मेजोरिटी में है उन लोगों के पास में पैसा नहीं है, पावर नहीं, उन्हें ऐसा लगता है। और जो माइनॉरिटी में है उनके पास पैसा और पावर है, लेकिन उनके पास नंबर्स नहीं है, numbers in the sense they are not in majority. तो उसके चलते दोनों ही एक दूसरे के ऊपर क्या है, दोनों ही मतलब कह सकते हैं तो एटमॉस्फेयर ऑफ डिस्ट्रस्ट देखने को मिलता है। तो 1950s 60s के टाइम पीरियड में क्या होता है, 1950s 60s के टाइम पीरियड में टेंशन और बढ़ता है, ठीक है। तो tension between the two communities was more acute in Brussels. और यही चीज हम ब्रसेल्स की बात करें तो जैसा देश में जो नंबर्स में मेजोरिटी दिख रही है आपको डच की, वो डच क्या होता है, कैपिटल सिटी में माइनॉरिटी में आ जाते हैं। तो एक जगह कोई हावी, दूसरी जगह कोई हावी है, तो टेंशन जो है क्या बहुत कॉम्प्लिकेटेड से थे, ठीक है। वो जो सिचुएशन था एथनिक कंपोजिशन, वो सिचुएशन को कॉम्प्लिकेटेड बना दे रहा था, ठीक है। तो Brussels presented a special problem, the Dutch speaking people constituted a majority in the country but a minority in the capital. तो जो कंट्री में क्या है दादा बने घूम रहे हैं, वो कैपिटल सिटी में क्या हो गया, दादा नहीं बन पाएंगे क्योंकि माइनॉरिटी में है, ठीक है। अच्छा, मेजोरिटी दादा बन के घूमे, ये अपने आप में ही फंडामेंटली फ्लॉड कंसेप्ट है। जरूरी थोड़ी ना कि जो मेजोरिटी है तो अपने मन की चलाए, आगे समझ में। तो ये ये पूरा सिनेरियो था, ये पूरा सिचुएशन था कहां का, बेल्जियम का। अभी के लिए इतना ही, अब इसको क्या कर दो, ब्रेक लगा दो थोड़ा, ठीक है। आपको ये तो समझ में आ गया ना कि प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम क्या थी कि टेंशन जो थी वो स्वाभाविक थी कि अलग अलग एथनिक ग्रुप जब रहेंगे तो दिखती बात है कि जो मेजोरिटी है वो डोमिनेट करने की कोशिश करेगा, जो माइनॉरिटी है वो क्या करेगा, वो इनसिक्योर फील करेगा, ठीक है, और ऐसा होता है। फिर अगर हम बात करते हैं कहां की एथनिक कंपोजिशन ऑफ श्रीलंका की, चलो श्रीलंका की बात करते हैं। श्रीलंका किधर है, तो बस इंडिया से थोड़ा तमिलनाडु से नीचे तैरते तैरते जाओगे तो भी पहुंच जाओगे, सीरियसली मत लेना, नहीं तो पहुंच जाओ तमिलनाडु से, ठीक है। तो मतलब क्या है, तमिलनाडु कोस्ट से कुछ ही किलोमीटर्स पे आपको एक छोटा सा आइलैंड कंट्री देखने को मिलेगा, वो है श्रीलंका। अब श्रीलंका का अगर आप जिसे देखोगे ना तो ये जो चार पांच कलर दिख रहा है आपको, ये क्या दर्शाना चाह रहे हैं, ये अगर इन कलर्स को अगर आप देखोगे तो ये बता रहे हैं कि येलो कलर जो है, जो मेजोरिटी में दिख रहा है, majority of the Sri Lanka is under the yellow colour, तो ये सिन्हलास को दर्शाता है। अब देखो वहां पे भी लैंग्वेज को एथनिसिटी का क्राइटेरिया मान के चले थे हम, यहां पे भी लैंग्वेज को, तो दो मेजर लैंग्वेज ग्रुप्स है यहाँ पे, तमिल स्पीकिंग पॉपुलेशन और Sinhala speaking population. Sinhala language है, ठीक है, सिन्हाला लैंग्वेज है, सिन्हाला लैंग्वेज है, सिन्हाला लैंग्वेज है। क्यों? क्योंकि अभी घुमा के क्वेश्चन देंगे और पूछ देंगे सिन्हाला मतलब क्या है, घुमा के क्वेश्चन पूछ देंगे कि सिन्हाला रिलीजन के लोग कितने हैं, तो आप आधे से ज्यादा सिन्हाला को रिलीजन मान के चल जाओगे। रिलीजन नहीं है सिन्हाला, सिन्हाला क्या है, लैंग्वेज है, ठीक है। तमिल स्पीकिंग पॉपुलेशन और सिन्हाला स्पीकिंग पॉपुलेशन, ठीक है, सिन्हलीज और तमिल्स दो एथनिक ग्रुप है on the basis of language. समझ में आई चीजें, ठीक है, समझ में आई। तो अब देखो एथनिक कंपोजिशन की अगर बात करें तो Sri Lanka has a diverse population, the major social group are Sinhala speakers 74%, तो यहाँ प्रचंड बहुमत है, मतलब यहाँ मेजोरिटी ज्यादा है, ठीक है। बेल्जियम के केस में तो हमने देखा था कि मेजोरिटी क्या है, थोड़ा सा चलो 59-40 एडजस्टेबल है, 60-40 का रेशियो लेके चल रहे थे। यहाँ क्या है, यहाँ तो वन थर्ड और टू थर्ड इस तरह से, मतलब वन क्या कह सकते हैं, वन फोर्थ और थ्री फोर्थ वाला प्रपोर्शन है। तो यहाँ मेजोरिटी में सबसे ज्यादा कौन है, सिन्हाला स्पीकर्स है, लगभग 74% of the population speaks Sinhala language. और फिर जो बचे हुए हैं तो वो कितने हैं, 18% जो है वो तमिल स्पीकर्स है। आप बोलोगे सर गणित मतलब हाँ कमजोर है, तो अब उसमें अगर अगर हम समझे ना चीजों को तो 74 और 18 जो है ये 100 नहीं हो रहा है इस, और इसी पे जो डाउट रहता है अभी क्लियर करेंगे, रुको अभी सिर्फ इतना समझ लो कि सिन्हाला स्पीकर्स कितने हैं 74%, तमिल स्पीकर्स कितने हैं 18%। आया समझ में? आगे बढ़ते हैं। अमंग तमिल स्पीकर्स, ठीक है, there are two sub groups. अब ऐसा हो रहा है कि सिन्हाला तो चलो सिन्हाला 74% इनकी किताब बंद हो गई है, तमिल स्पीकर्स की अगर बात करें तो तमिल स्पीकर जो 18% है ना, ये इसमें भी और रंग बिरंगे हैं। रंग बिरंगे मतलब कि इसमें भी क्या है, दो सब ग्रुप्स हैं। कौन कौन से? तो Tamil natives of the country are called Sri Lankan Tamils, ठीक है, एक श्रीलंकन तमिल्स हैं और दूसरे इंडियन तमिल्स हैं। इंडिया का नाम आ गया, ठीक है, अब ऐसे चौकन्ना होगा कुछ स्टूडेंट्स, यार इंडिया आया। तो ये इंडियन तमिल्स और श्रीलंकन तमिल्स क्या है, समझो सिंपल सी चीज कि तमिल्स, तमिल्स का मतलब क्या है कि जो तमिल लैंग्वेज बोल रहे हैं। तो अब जितने भी तमिल लैंग्वेज वाले, बोलने वाले लोग हैं वो 18% ऑफ द पॉपुलेशन श्रीलंका की, ठीक है, 18% से ज्यादा भी अभी कैसे है वो समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो 18% ऑफ द पॉपुलेशन जैसे हम देख रहे हैं तो कौन सी लैंग्वेज बोल रहे हैं, तमिल। अब तमिल में भी क्या है, तमिल स्पीकर्स दो तरह के हैं, एक श्रीलंकन तमिल्स हैं जो नेटिव्स हैं श्रीलंका के ही, मतलब वो श्रीलंका में ही रह रहे हैं काफी समय से, चोला एम्पायर वगैरह जब हुआ करता था तब से वो इंडिया से तमिल बोलते बोलते श्रीलंका पहुंच गए और श्रीलंका में सेटल हो गए, तो उन्हें एक मतलब हजारों साल हो गए ना, तो हम क्या कहेंगे कि वो श्रीलंका के ही नेटिव्स हैं, तो श्रीलंकन तमिल्स हो गया। और दूसरे कौन है, इंडियन तमिल्स। इंडिया से कैसे पहुंच गए वहां? तो क्या होता था कि पहले आप देखोगे तो ब्रिटिश कॉलोनी था श्रीलंका भी, ब्रिटिश कॉलोनी था, साइलोन के नाम से जाना जाता था। तो ब्रिटिश कॉलोनी जब था ना, तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, इंडिया से लोगों को पकड़ पकड़ के ले गए। क्यों? पिकनिक पे नहीं, ठीक है, इंडिया से लोगों को ले गए वो किस चीज के लिए कि चलो हमारे साथ, और वहां जो प्लांटेशन फील्ड्स हैं, टी प्लांटेशन फील्ड्स हैं, रबर प्लांटेशन फील्ड्स हैं, उनमें काम करना, ठीक है। तो आप काम करने के लिए ले गए तो इसका मतलब थोड़ी भाषा बदल देंगे। तो वहां पे भी इस तरह से तमिल स्पीकर का एक सेक्शन इंडियन तमिल्स का था, जो क्या बोलते थे, तमिल लैंग्वेज बोलते थे, और इंडिया से जिनके फोर फादर्स, जिनके पूर्वजों को कभी पकड़ के ले आए थे प्लांटेशन फील्ड पे काम करवाने के लिए, फिर वो कभी वापस इंडिया आए नहीं, लेकिन अपना कल्चर तो ले गए ना, तो उनकी एथनिसिटी क्या थी, तमिल्स, ठीक है, तमिल स्पीकर्स थे वो, ठीक है। इतनी कहानी समझ में आई है। अब इतना सुनते सुनते जिनके दिमाग में दो तीन ऐसे थॉट आ गए कि हाँ यार वो फैमिली मैन 2 में भी तो कुछ ऐसा ही था, ठीक है, किसी ने मद्रास कैफे देखी होगी तो उससे भी ऐसा लग रहा होगा कि हाँ कुछ कुछ ये तमिल वमिल श्रीलंका वहां पे था। तो जी हाँ, वो दोनों मूवीज, मतलब एक वेब सीरीज एक मूवी देखना तो आपको एक आइडिया मिलेगा श्रीलंका की प्रॉब्लम का, श्रीलंका की प्रॉब्लम का इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से आपको चीजें समझ में आएगी कि कैसे इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन जो है उसमें तमिल फैक्टर, सिन्हाला फैक्टर, वहां की जो सिविल वॉर थी वो कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो आप अपने आप को सीमित मत रखा करो कभी, बढ़िया है, अपना होराइजन जो है एक्सपैंड करो, हर चीज को इधर उधर जोड़ दिया करो इलेक्ट्रिशियन की तरह, ठीक। चलो, तो ये एथनिक कंपोजिशन ऑफ श्रीलंका समझ में आया आपको कि एथनिक कंपोजिशन क्या है, 74% पॉपुलेशन क्या है सिन्हाला स्पीकर्स की, 18% तमिल स्पीकर्स की। तमिल स्पीकर्स में भी दो बाइफर्केशन अगर हम देखेंगे तो दो बाइफर्केशन के साथ क्या है, दो बाइफर्केशन, श्रीलंकन तमिल्स हैं 13% पॉपुलेशन और इंडियन तमिल्स हैं बचे हुए 5% पॉपुलेशन। इंडियन तमिल्स कौन है, जिनके फोर फादर्स प्लांटेशन फील्ड पे काम करने के लिए ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के द्वारा इंडिया से, ठीक है, इंडिया में जो तमिल स्पीकिंग रीजन थे वहां से श्रीलंका ले जाए गए थे, ठीक है। अब most of the Sinhala speaking people are Buddhist while most of the Tamil are Hindus और मुस्लिम्स, ठीक है। And there are about 7% Christians who are both Tamils and Sinhalas. अब आपके मन में वो जो 1% वाला है, मतलब ये 1% डाउट जो है ना, मैंने देखा है स्टूडेंट्स जो कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं ना, बस क्या कह सकते हैं कि घोट जाते हैं एकदम एनसीईआरटी को, वो आखिरी दम तक, आखिरी दम तक मतलब कि एग्जाम होने तक, गलत मत समझना, आखिरी दम तक ये वन परसेंट का कंफ्यूजन लेके घूमते रहते हैं, वन परसेंट क्या है। तो देखो बाबू अभी क्लियर करते हैं उसे, ठीक है। क्या हो रहा है, हमने क्या देखा कि जो सिन्हाला स्पीकर्स हैं, ठीक है, सिन्हाला स्पीकर जो है वो कितने हैं, सेवेंटी फोर परसेंट। तमिल स्पीकर जो है, तमिल स्पीकर्स कितने हैं, एटीन परसेंट। इसमें आप क्लासिफिकेशन कर लो, श्रीलंकन तमिल्स हैं, श्रीलंकन तमिल्स हैं थर्टीन परसेंट, और श्रीलंकन तमिल्स के बाद में हम जैसे देखेंगे प्लस फाइव परसेंट क्या हो जाएगा, इंडियन तमिल्स हो जाएंगे, इंडियन तमिल्स जो इंडिया से गए थे जिनके फोर फादर्स, ठीक है। सेवेंटी फोर और एटीन कितना हो गया है हमारा, सेवेंटी फोर और एटीन, फोर और एट टू, मतलब ट्वेल्व कैरी ओवर वन, सेवन और एट, सेवन वन एट और वन नाइन, नाइनटी टू। अब नाइनटी टू, तो ये नाइनटी टू परसेंट पॉपुलेशन का कंपोजिशन समझ में आ गया। फिर क्या कह रहे हैं, there are about seven percent Christians. तो ये सेवन परसेंट क्रिश्चियंस क्या है, तो seven percent Christians who are both Tamil and Sinhalas, ठीक है। तो ये सेवन परसेंट जो है हम कहां लिखेंगे, यहां लिख देते हैं प्लस सेवन। तो ये सेवन परसेंट बट गए हैं, ठीक है। ये सेवन परसेंट बट गए किस चीज में, कि वो सेवन परसेंट में से कुछ सेक्शन क्या बोलता है, कुछ सेक्शन सिन्हाला लैंग्वेज बोलता है, कुछ सेक्शन क्या बोलता है, तमिल लैंग्वेज बोलता है। तो इस तरह से क्या हो गया, नाइंटी टू प्लस सेवन अगर कर देंगे तो नाइंटी नाइन हो गया। वन परसेंट कहां गया, ठीक है। मतलब अब सवाल ये आता है ना कि वन परसेंट कहां गया, तो अब वो समझाता हूं। ये क्लासिफिकेशन जो आपको दिया है ना, ये 92 प्लस सेवन जो हमने करा है, ये क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे दिया है, ये क्लासिफिकेशन दिया है लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप्स के बेसिस पे। तो एक परसेंट पॉपुलेशन ऐसी भी तो होगी जो दूसरी लैंग्वेज बोलती होगी, सिर्फ ऐसा थोड़ी ना कि तमिल और सिन्हाला ही है, ट्राइबल लैंग्वेजेस भी हो सकती है ना। तो उस कारण वो वन परसेंट है, उसको ढूंढते ढूंढते श्रीलंका मत पहुंच जाना, ठीक है, उसमें सिर नहीं लड़ाना है, वो तो कॉमन कंफ्यूजन रहता है, इसके लिए मैं उस पर टाइम दे रहा हूं, स्टूडेंट्स को बता रहा हूं, नहीं तो कोई इंटरेस्ट भी नहीं होता है कि कोई, और जरूरत भी नहीं है वो बताने के, लेकिन फिर भी बता दिया है, ठीक है। और एक चीज और ध्यान रख लो कि सेवन परसेंट क्रिश्चियंस हैं, सेवन परसेंट क्रिश्चियंस हैं, तो अगर आप जैसे देखेंगे ना कि सिन्हाला स्पीकर बुद्धिस्ट हैं और आ, कह सकते हैं कि हिंदूज और मुस्लिम जो है वो तमिल स्पीकर्स हैं, ठीक है। उसके अलावा क्रिश्चियन जो दूसरे धर्म के लोग हैं वो कौन सी भाषा बोलते हैं, गूंगे थोड़ी ना है, दूसरी भाषा वो भी बोलते हैं ना। तो दूसरे धर्म के लोग जैसे क्रिश्चियंस हैं, तो क्रिश्चियंस क्या है, तमिल लैंग्वेज भी बोल रहे हैं, और वो क्रिश्चियंस जो है तो दूसरे जो है वो क्या है, सिन्हाला लैंग्वेज भी बोल रहे हैं। तो उनका क्या है, लैंग्वेज के बेसिस पे क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का बेसिस समझा करो, ज्योग्राफी में सिखाया है ना कि बेसिस के हिसाब से क्लासिफिकेशन बदल जाता है। लैंग्वेज के हिसाब से देखोगे क्लासिफिकेशन तो ऐसा है सेवेंटी फोर प्लस कुछ हो जाएगा, सेवेंटी फोर परसेंट प्लस कुछ परसेंट या सेवन परसेंट का बटेगा, ठीक है। और वही रिलीजन के बेसिस पर बात करोगे तो वहां बुद्धिस्ट भी हैं, हिंदूज भी हैं, मुस्लिम भी हैं, क्रिश्चियंस भी हैं, ठीक है। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है उस चीज में, नंबर्स में नहीं परेशान होना है। वो वन परसेंट का जो डाउट था मैंने बता दिया कि वो दूसरी लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम बात करें अब वापस कहां पे, अब अगर हम बात करें कि एथनिक कंपोजिशन आपको समझ में आ गया, ये एथनिक कंपोजिशन है पूरा सेवेंटी फोर, एटीन और सेवन परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो तमिल लैंग्वेज भी बोलती है, सिन्हाला लैंग्वेज भी बोलती है, दैट्स इट, ठीक है। एक चीज और जो ध्यान रख सकते हो, तो अधिकतर जो सिन्हाला लैंग्वेज स्पीकर्स हैं, ठीक है, सिन्हाला स्पीकर जो है वो बुद्धिस्ट है, उनका धर्म क्या है, बुद्धिज्म, ठीक है, और जो तमिल स्पीकर्स हैं वो हिंदूज हैं या मुस्लिम्स हैं, ठीक है, हिंदूज हैं या मुस्लिम्स हैं। अब यहाँ पे what are the reasons for tension, तो reasons for tension are clearly visible कि इस तरह से जो गुलदस्ता यहाँ भी बना हुआ है, अलग अलग लैंग्वेज बोलने वाले जो ग्रुप्स हैं इनके बीच में आपस में टेंशन डेवलप हो ही जाएगा, जैसा बेल्जियम के केस में देखा था। दोनों ही केस में क्या होगा कि जो मेजोरिटी कम्युनिटी है, क्या होगा अगर मेजोरिटी कम्युनिटी डोमिनेट करने लगे माइनॉरिटीज के ऊपर, minority in the sense of मान लो कि डच स्पीकिंग पॉपुलेशन अगर क्या कर रही है, डोमिनेट कर जाए किसके ऊपर, फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन के ऊपर, सिन्हाला स्पीकर्स अगर डोमिनेट कर जाए तमिल स्पीकर्स के ऊपर, तब क्या स्थिति होगी, ठीक है, तब क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है, वो क्या होता है, वो एक आ, कह सकते हैं क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। उस क्वेश्चन के साथ में हम क्या कर रहे हैं, उस क्वेश्चन के साथ में इस वीडियो को खत्म करेंगे। क्यों? क्योंकि हम अब आपको एथनिक कंपोजिशन समझ में आ गया, दोनों ही जगह डाइवर्सिटी है, दोनों ही जगह डिफरेंसेस हैं। अब इन डिफरेंसेस को कैसे टैकल किया when it comes to power sharing, क्या दोनों ही कम्युनिटीज के बीच में पावर थी, श्रीलंका में क्या केस हुआ, बेल्जियम में क्या केस हुआ। तो हम स्टार्ट करेंगे किसके साथ में, हम स्टार्ट करेंगे मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका, मतलब श्रीलंका ने अपनी इस डाइवर्सिटी को कैसे टैकल किया, उस चीज को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। मजा आ रहा है, कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है, अगर कनेक्ट कर पा रहे हो तो आगे जोड़ेंगे next video. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका। अब श्रीलंका की कहानी हम पिछले वीडियो में पढ़ के आ चुके हैं, मतलब आपको एक रफ आइडिया मिल गया है कि श्रीलंका में स्थिति क्या थी। अब देखो श्रीलंका बेल्जियम दोनों को ही समझा, दोनों ही जगह आपने क्या समझा कि डिफरेंसेस थे, डिफरेंसेस थे, डाइवर्सिटी थी, अलग अलग लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप है, सिन्हालाज हैं, तमिल लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप है। बेल्जियम के केस में भी हमने देखा कि डच स्पीकिंग ग्रुप भी है, फ्रेंच स्पीकिंग ग्रुप भी है, जर्मन स्पीकिंग ग्रुप भी है। तो इस तरह से क्या है, डाइवर्सिटी तो मिली हमें। अब क्या होता है ना, देखो दो चीज बताता हूं मैं, डाइवर्सिटी जो है, डिफरेंसेस जो है ना, तो डाइवर्सिटी जो है, डाइवर्सिटी तो अपनी जगह है बढ़िया एक नंबर। अब ये जो डाइवर्सिटी है तो उसके दो रास्ते हो सकते हैं। वो दो रास्ते क्या हो सकते हैं पता है? डाइवर्सिटी के दो रास्ते ये हो सकते हैं कि डाइवर्सिटी को अकोमोडेट भी किया जा सकता है, ठीक है, अकोमोडेट भी किया जा सकता है, और डाइवर्सिटी जो है डाइवर्सिटी डिवीजन में भी कन्वर्ट हो सकती है, डाइवर्सिटी से डिवीजन भी हो सकते हैं। तो आपको वो चीज ध्यान रखना है और वो चीज समझना है। मेन बेसिकली जो एम है हमारे इस टॉपिक का वो यही है कि power sharing के कंटेक्स्ट में यह समझना कि मेजोरिटेरियनिज्म जो है वो श्रीलंका में जब अडॉप्ट की गई तो उससे डिवीजन हुआ या अकोमोडेशन हुआ, ठीक है। अगर नहीं समझ आया तो फिर से चालू करते हैं। जैसे हमने क्या देखा, सबसे पहले तो आपके मन में डाउट अगर ये होगा मेजोरिटेरियनिज्म क्या है तो वो भी मैं समझाऊंगा, ठीक है। अभी आप पहले स्केच समझ लो थोड़ा सा कि श्रीलंका में जो डिफरेंसेस थे उन डिफरेंसेस को श्रीलंकन गवर्नमेंट ने किस तरह से टैकल किया। अगर पीसफुली टैकल कर लोगे आप तो उससे क्या होगा कि डाइवर्सिटी जो है आपकी वो डिवीजन में कन्वर्ट नहीं होगी।
लेकिन अगर आप उन डिफरेंसेस को पीसफुली टैकल नहीं कर पा रहे हो तो ये फॉर श्योर है कि वो जो डिफरेंसेस है वो डिवीजन में कन्वर्ट हो जाएंगे। और श्रीलंका में जो पॉलिसी अडॉप्ट की गई थी उस डाइवर्सिटी को लेकर, वो क्या थी? मेजोरिटेरियनिज्म की पॉलिसी। और मेजोरिटेरियनिज्म की पॉलिसी के चलते क्या हो रहा है कि पावर जो है वो शेयर नहीं की गई है। पावर किसके पास चलेगी? मेजोरिटी कम्युनिटी के पास। मेजोरिटी कम्युनिटी कौन? सिन्हालास के पास। तो जब आप पावर मेजोरिटी कम्युनिटी को दे दोगे, जब आप पावर शेयर नहीं करोगे तो क्या होना है? मारपीट होना है। मतलब फिर क्या है, पावर जो पावर है ना, power sharing सीधा सा कंसेप्ट ये कहता है कि आप पावर शेयर कर दोगे तो उसके चलते क्या है कि जो कंफ्लिक्ट्स हैं उनको आप क्या कर सकते हो, कंफ्लिक्ट्स को रिजॉल्व कर सकते हो। अगर पावर को शेयर नहीं करोगे तो कंफ्लिक्ट्स और बढ़ेंगे, कम नहीं होंगे। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे why power sharing is desirable में। ठीक, तो हम श्रीलंका की अगर हम बात करें तो श्रीलंका में देखो क्या हो रहा है। श्रीलंका गॉट इंडिपेंडेंस इन 1948, बधाई हो, मिठाई उठाई बटाओ। ठीक है, तो अब एक चीज और एक मिनट के लिए यहाँ पे पॉज लेते हैं हम थोड़ा, सुनो डिस्क्लेमर है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं आपको, है ना। अब दो धारी तलवार की तरह चलाना है अपने दिमाग को। कैसे कि आपको पता है पीरियोडिक टेस्ट में तो क्वेश्चन दे देंगे स्कूल वाले, कुछ स्कूल वाले, तो पीरियोडिक टेस्ट में क्वेश्चन देंगे तो वहां पे आपको लिखना रहेगा आंसर, ठीक है, लिखना रहेगा तो उसके लिए आपको थ्योरी याद रखना पड़ेगी। तो उस कंटेक्स्ट में क्या है, आंसर क्या बन सकते हैं, क्वेश्चन क्या बन सकते हैं, वो चीजें भी ध्यान रखो। जैसे अभी तक जितना पढ़ा, explain the ethnic composition of Belgium, explain the ethnic composition of Sri Lanka, ठीक है, explain the majoritarian majoritarianism adopt majoritarianism adopted in Sri Lanka, ये क्वेश्चन बन सकता है। तो क्वेश्चन थ्योरी पार्ट पे जो भी बनेगा उसके लिए थ्योरी पढ़ रहे हैं आप। फिर क्या है, दूसरा साइड क्या है, दूसरा साइड ये अपने माइंड को ऐसे भी ट्रेन करना है कि ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन कैसे भी आ सकते हैं बुक के अंदर से। तो ये तो बड़ा भारी काम हो गया सर। भारी काम नहीं है, जब आप क्या है पूरे कंसंट्रेशन के साथ पढ़ोगे ना, तो ऐसा नहीं है कि थ्योरी के लिए अलग से पढ़ना है और ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए अलग से पढ़ना है। जब कंसंट्रेशन के साथ पढ़ोगे तो एक बार में सारी चीजें लपेट लोगे, ठीक है। बस जरूरत क्या है कि कंसंट्रेशन के साथ पढ़ना है, तो वो चीजें ध्यान रखना। अब जैसे श्रीलंका गॉट इंडिपेंडेंस इन 1948, ठीक है, तो 1948 इंपॉर्टेंट एक ईयर हो गया, ठीक है, और ये आपको क्या ऑब्जेक्टिव टाइप में बन सकता है। अब जरूरी नहीं कि हमेशा वन वर्ड में ही क्वेश्चन आए, कभी statement based objective type question भी आ जाएंगे। तो माइंड को ट्रेन उस तरह से करते रहना है। एमसीक्यू वाली जो सीरीज है वो देख रहे हो नहीं देख रहे हो, अगर नहीं देख रहे हो तो देखो, ठीक है, जरूरी है। क्यों? क्योंकि उसमें हमने सारे एमसीक्यूज डिस्कस किए हैं, ठीक। चलो, तो अब श्रीलंका को आजादी मिली, बधाई हो। आगे बढ़ते हैं अगर, तो क्या होता है कि अब यहां पे जिसे आप देखोगे तो मेजोरिटी किसकी थी, सिन्हालास की। सिन्हाला स्पीकिंग ग्रुप जो है वो मेजोरिटी में अभी पढ़ के आए हैं पिछले वीडियो में। तो उसके चलते क्या है कि जो सिन्हाला लीडर्स थे उनके लिए और भी आसान हो गया कि वो अपने कम्युनिटी के लोगों के वोट्स गेन कर लें। अब अपनी कम्युनिटी के लोगों के जो वोट्स गेन करना है तो उसके लिए अपनी कम्युनिटी को क्या करना पड़ेगा, अपीज करना पड़ेगा, ठीक है, लुल्लू पुच्चू करना पड़ेगा कि हाँ हम तो सिन्हालास के लिए सब कुछ करने वाले हैं, हम सिन्हाला के लिए ही क्या करेंगे, कंट्री में राइट्स जो रहेंगे सिन्हालास के लिए रहेंगे। तो इस तरह से क्या है कि मेजोरिटी सिन्हालास की थी और सिन्हालास को फेवर करने के चलते क्या है, सिन्हालास को फेवर करने के मतलब सिन्हालास को फेवर देने के लिए सिन्हाला लीडर्स भी क्या करते थे, सिन्हाला अपीजमेंट का सिन्हाला अपीजमेंट की पॉलिसी को अडॉप्ट करते थे, ठीक है।
तो, तो the leader sought to secure dominance over government by the virtue of their majority. तो सिन्हालाज अपनी मेजोरिटी के दम पे क्या करते थे, जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट होती थी ना, वो भी क्या करने लगी थी, वो भी अनडेमोक्रेटिक तरीके से काम करने लगी थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया, समझो कि यहाँ पे डेमोक्रेसी है, आज भी है, ठीक है, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है, लेकिन वो कैसे काम कर रही थी, अनडेमोक्रेटिकली। क्यों? क्योंकि वो मेजोरिटी को क्या कर रही थी, फेवर दे रही थी, पावर्स जो है वो मेजोरिटी के पास चली गई थी, माइनॉरिटी कम्युनिटीज को डिसरिगार्ड किया जा रहा था, उनके इंटरेस्ट के बारे में नहीं सोचा जा रहा था, और इसी सिस्टम को, इसी बिलीफ को मेजोरिटेरियनिज्म कहा है। अब यहां पे आपका इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया, वन मार्क्स में पूछा जा सकता है, आ, कह सकते हैं कि थ्योरी में पूछा जा सकता है, what do you understand by majoritarianism. सुनो अच्छे से, ठीक है, जो जाग रहे हैं मतलब सो रहे हैं वो जाग जाओ, ठीक। तो यहां पे क्या है, मेजोरिटेरियनिज्म का मतलब क्या है, मेजोरिटेरियनिज्म सिंपल सी चीज ये दर्शाता है कि मेजोरिटेरियनिज्म इज अ बिलीफ, एक सोच है, ठीक है, एक सोचने का तरीका है, whereby you believe that, uh, whereby you believe that the majority community should rule the country, ठीक है, जो मेजोरिटी कम्युनिटी है वो कंट्री को रूल करे in whichever way it is possible, मतलब आपको जैसे भी रूल करना हो। अब मेजोरिटी जब रूल करेगी तो दिखती बात है अपने इंटरेस्ट के बारे में सोचेगी, ठीक है। तो what is majoritarianism? A belief system whereby you believe that a majority community in the country should rule the country in whichever way it is possible, ठीक है, जैसे भी उन्हें रूल करना हो। अब जैसे भी उन्हें रूल करना होगा तो वो क्या करेंगे, they will disregard the minority community. और इस अप्रोच के साथ जब जाओगे ना आप, जैसे भी रूल करने वाले अप्रोच के साथ में, तब क्या करोगे, आपकी जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है उनके इंटरेस्ट को डिसरिगार्ड कर दोगे, उनके बारे में नहीं सोचोगे। तो ठीक है, यहां पे क्या हो रहा है मेजोरिटेरियनिज्म में कि एक बिलीफ सिस्टम है जहां पे मेजोरिटी का ये मान के चल रहे हैं आपकी मेजोरिटी कम्युनिटी जो है वो रूल करे, जैसे रूल करना है वैसे रूल करे, और उसके चलते आप क्या कर देते हो, कचुम्बर किसका बना देते हो, माइनॉरिटीज का, ठीक है। तो belief system whereby it is believed that majority community should rule the country, ठीक है, in whichever way it is possible, disregarding the interest of minority communities, disregarding the beliefs, disregarding the culture of minority communities, ठीक है। अब मैंने बार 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 रिपीट क्यों करी, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आपको याद हो गई है, छपी, ठीक है, दिमाग में। तो उस तरह से क्या मेजोरिटेरियनिज्म समझ में आया आपको? अब ये मेजोरिटेरियनिज्म की हमें मतलब आइडिया क्या है मेजोरिटेरियनिज्म का वो तो समझ में आ गया, श्रीलंका में कैसे मेजोरिटेरियनिज्म को प्रैक्टिस किया गया वो समझते हैं। देख लो कहानी समझ लो, ये सिन्हाला ही Sinhala, yellow colour is for Sinhalas, पूरी कंट्री में सिन्हाला फैले हुए हैं। नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो है, ठीक है, नॉर्थ मतलब नॉर्थ और ईस्टर्न पार्ट जो है वहां पे तमिल, श्रीलंकन तमिल्स हैं, और यहाँ एक पैच में आपको इंडियन तमिल्स देखने को मिल जाएगा, तो इंडियन तमिल्स तो बेचारे दबे हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कंट्री का आपको कंपोजिशन समझ में आ रहा है ना, ये ध्यान रखना, क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है, इसके लिए बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। मतलब मैप नहीं आएगा, लेकिन अब यही पूछ लिया कि in which part Sri Lankan Tamils are concentrated, in which part Indian Tamils are concentrated, तो हमें ध्यान होना चाहिए कि साउथ सदर्न पार्ट में इंडियन तमिल्स है, ठीक है, नदर्न और ईस्टर्न पार्ट में श्रीलंकन तमिल्स है, ऐसे, ठीक है। तो मेजोरिटेरियनिज्म आया समझ में। अब श्रीलंका में कैसे मेजोरिटेरियनिज्म को प्रैक्टिस किया गया वो चीज समझते हैं। तो steps taken to establish Sinhala supremacy are, ठीक है, फर्स्ट क्या है देखो, तो 1956 में एक एक्ट पास किया जाता है। एक्ट कौन पास करेगा? गवर्नमेंट। मतलब मैं वही बता रहा हूं कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो गलत रास्ते पे चल रही है, ठीक है। तो 1956 में क्या होता है, an act was passed to recognise Sinhala as the only official, only official language, thus disregarding Tamil. अब यहां पे क्या होता है, 1956 में एक एक्ट पास किया जाता है जिसके चलते उन्होंने क्या किया, जिसके चलते उन्होंने सिन्हाला लैंग्वेज को ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया कि हाँ तमिल्स हैं तो हैं अपने, ठीक है, उनकी लैंग्वेज को कोई तवज्जो नहीं दी जाएगी और तमिल लैंग्वेज को मतलब डिसरिगार्ड करते हुए सिन्हाला लैंग्वेज को उन्होंने क्या बना दिया, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया। अब देखो क्वेश्चन ये बनता है, what were the steps taken to establish Sinhala supremacy, ठीक है, how majoritarianism was practised in Sri Lanka. Question बहरूपिया होता है, वो किसी भी रूप में आ सकता है, अगर आप कंसेप्ट पकड़ के चलोगे तो अपने आप सारी चीजें सॉल्व होती चली जाएगी, ठीक है। तो कैसे, क्या आखिरकार कदम क्या लिए गए थे मेजोरिटेरियनिज्म को स्टैब्लिश करने के लिए, तो सबसे पहले तो सिन्हाला लैंग्वेज को उन्होंने क्या कर दिया, ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। The government followed the preferential policy that favoured Sinhala applicants for university positions and government jobs. तो अब एक तरह से क्या हो गया कि रिजर्वेशन माइनॉरिटीज को दिया जाता है ताकि उनका अपलिफ्टमेंट हो। यहां पे मेजोरिटी के लिए क्या कर दिया गया, रिजर्वेशन का बंदोबस्त कर दिया गया। प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया गया किसको, प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया गया सिन्हालास को। किस चीज में, गवर्नमेंट जॉब में, यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेते समय, जॉब देते समय, हर समय किसको प्रेफरेंस दी जाएगी, सिन्हालास को। दूसरा ये स्टेप लिया गया। तीसरा क्या है, तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करते हुए a new constitution stipulated that the state shall protect and foster Buddhism. अब बोलोगे सर ये धर्म कहां से आ गया, भाषा में धर्म। तो मैंने क्या बताया था आपको जब एथनिक कंपोजिशन ऑफ श्रीलंका समझाया था कि majority of the Sinhala speakers follow Buddhism, ठीक है। तो यहां पे क्या होता है कि बुद्धिज्म को एक तरह से स्टेट रिलीजन बना दिया। New constitution stipulated that state shall protect of protect and foster Buddhism. तो जो तमिल स्पीकर्स थे, जो कि तमिल स्पीकर्स में क्रिश्चियंस भी थे, तमिल स्पीकर्स में आ, कह सकते हैं हिंदूज भी थे, मुस्लिम्स भी थे, तो उन्हें ऐसा लगा यार हमारे धर्म का क्या मतलब, आपका धर्म धर्म, हमारा धर्म धर्म नहीं, ठीक है। तो उस तरह से क्या स्टेट रिलीजन जब बनाया, ऑफिशियल लैंग्वेज जब बना दिया सिन्हाला को, तो ये सारी चीजें जो है, ये सारी चीजें इनका इंपैक्ट क्या होगा सोचो। दूसरी कम्युनिटी जो उसे लग रहा है ना ऐसा कि हमारे साथ पावर शेयर नहीं किए, हमारे साथ क्या हुआ है, पावर शेयर नहीं हुई है, तो उसका इंपैक्ट क्या होगा सोचो जरा। तो the impact of steps taken to establish Sinhala supremacy. तो ये जितना भी उठापटक की जा रही है, ये उठापटक से क्या आपको कंक्लूजन निकल रहा है? देखो एक बहुत बेसिक चल रहा हूं मैं, तो आप कंक्लूजन ये तो निकाल सकते हैं ना कि ये सब कुछ करने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या था कि सिन्हाला सुप्रीमेसी को स्टैब्लिश किया जाए। अब ये जो कदम उठाए गए किस चीज के लिए, सिन्हाला सुप्रीमेसी को स्टैब्लिश करने के लिए, तो इन भारी भारी कदमों का, ठीक है, परिणाम क्या होगा, ठीक है, इंपैक्ट क्या होने वाला है। तो all these government measures increase the feeling of alienation. रूठ गए कौन, तमिल्स, ठीक है। तमिल्स को ऐसा लगा कि यार अत्याचार है, ठीक है, गजब बेइज्जती है। कैसे गजब बेइज्जती है, मतलब तमिल्स को ऐसा लगा क्या कि दे आर बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड, ठीक है, उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ठीक है। It increase the feeling of alienation, उन्हें ऐसा लगा कि यार नहीं, ये देश की जो आ, कह सकते हैं सरकार है वो क्या कर रही है, सिर्फ सिन्हालास के बारे में सोच रही है, हमारे बारे में नहीं सोच रही है। और जब एलिनेशन बढ़ता है ना तो इंसान क्या है, देश के साथ जो अपना अटैचमेंट है उसे भी हटाने लगता है। और फिर क्या होता है, देश के साथ जब आपका अटैचमेंट हट जाएगा तो आप क्या बन जाओगे, एंटी नेशनल, ठीक है, ट्रू सेंस में मतलब यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ देश के साथ जब अटैचमेंट अटैचमेंट हट जाएगा तो आपके अंदर वो नेशनलिस्ट फीलिंग नहीं रहेगी और उसके चलते आप क्या है, एंटी नेशनल बनते चले जाओगे। अब एंटी नेशनल की कैटेगरी में हम किसको डाल देते हैं, टेररिस्ट को। तो टेररिज्म जो है वो यहां से आपको इमर्ज होते हुए देखने को मिलेगा, टेररिज्म आपको यहां से इमर्ज होते हुए देखने को मिलेगा। कहानी कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है। तो जो श्रीलंकन गवर्नमेंट ने, जो सिन्हाला मेजोरिटी गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए, तो उसका इंपैक्ट क्या हुआ कि it increase the feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils, ठीक है। तो उसके चलते क्या हुआ और एलिनेशन क्यों बढ़ा, they felt that Buddhist Sinhala leaders were not sensitive to their language and culture, ठीक है। उन्हें ऐसा लगा कि हाँ तमिल लैंग्वेज जो, तमिल कल्चर जो, उसके टुवर्ड्स कोई सेंसिटिव नहीं है, ठीक है। जो लीडर्स हैं, जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड मेजोरिटी कम्युनिटी के लीडर्स हैं, ठीक है, वो हमारी लैंग्वेज हमारे कल्चर के टुवर्ड्स सेंसिटिव नहीं है। They felt that the constitution and government policies denied them equal political rights. Equal political rights नहीं मिल रहे, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट जॉब्स में, यूनिवर्सिटीज में एडमिशन में प्रेफरेंस किसको दी जा रही है, तमिल्स को दी जा रही है। Discriminated against them in getting job and other opportunities and ignored their interest. और इन सारी चीजों के चलते क्या होता है, as a result the relations between the Sinhala and Tamil communities strained over time. और ये सारा जब हुआ सब कुछ, तो इसके चलते क्या होता है, सिन्हालाज और तमिल जो है उनके बीच में जो रिलेशंस थे वो खट्टे हो गए, ठीक है। खट्टे कैसे हो गए कि अब दोनों ही कम्युनिटीज जो एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रही थी, दोनों ही कम्युनिटीज के बीच में जो डिफरेंसेस थे ना, ये डिफरेंसेस किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, दिख रहा है, डिफरेंसेस डिवीजन में कन्वर्ट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन डिफरेंसेस को क्या किया गया, अकोमोडेट नहीं किया गया। एक बड़ी प्यारी सी लाइन ध्यान आई है, ठीक है, सुनाता हूं मैं आपको, देखो क्या है। तो it is not our differences that divides us, ठीक है, वाह वाह करो। तो it is not our differences that divides us, it's our inability to celebrate those differences that divides us, ठीक है। मतलब डिफरेंसेस हैं तो उससे हम विभाजित नहीं हो गए, रेनबो में कलर होता है तभी तो खूबसूरत लगता है वो, लेकिन क्या है कि हम उन डिफरेंसेस को अगर सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, उन डिफरेंसेस के ऊपर अगर हमारे रिलेशन स्ट्रेन्ड है तो उससे हमारा डिवीजन होना फॉर श्योर है, ठीक है। तो it is not our differences that divides us, it's our inability to celebrate those differences which divides us, ठीक है। चलो, तो अब यहां तक स्थिति समझ में आ गई कहानी। अब क्या होता है देखो, न्यूटन थर्ड लॉ पढ़ा है आपने, क्या है वो, तो to every action there is equal and opposite reaction, ठीक है। तो अब वही हुआ कि इधर से क्या हो रहा है कि सिन्हालाज अपने मन की करे जा रहे हैं, तो तमिल्स भी क्या करेंगे, बाउंस बैक करेंगे ना। तो तमिल्स ने भी बाउंस बैक किया। जब वो एलिनिएशन, जब वो कह सकते हैं कि रिलेशंस स्ट्रेन्ड हो गए, तो उसके चलते उन्होंने क्या बोला कि सबका बदला लेंगे, ठीक है, तो सबका बदला लेंगे। तो श्रीलंकन तमिल्स जो थे, जो एलिनिएटेड फील कर रहे थे, जो जिनका अटैचमेंट जो देश के साथ में खत्म हो गया था, उन्होंने क्या कर लिया, तो उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशंस, पार्टीज बनाना चालू कर दिए, ठीक है। तो the Sri Lankan Tamils launch parties and struggles for the recognition of Tamil as an official language, for the regional autonomy and equality of opportunity in securing education and jobs. अब एक चीज बताता हूं, अच्छा देखो, शुरुआत में क्या होता है, श्रीलंकन तमिल जो थे उन्होंने अपनी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाना चालू किए। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो है तो ध्यान रख लेना एक, ठीक है, जस्ट फॉर नॉलेज, LTTE, ठीक है, Liberal Tigers of Tamil Eelam, ठीक है, Liberal Tigers of Tamil Eelam, ये पॉलिटिकल पार्टी बनी पहले, सुनना, पहले पॉलिटिकल पार्टी बनी, बाद में इसको हम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बताएंगे। क्यों? क्योंकि इसने वो सारे स्टेप्स को अडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिया जो कि इनह्यूमन थे, जो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किए जाते हैं। एक बात बताऊं और मैं इंटरेस्टिंग, सुसाइड बॉम्बिंग का ये जो कल्चर मिडिल ईस्ट वगैरह में डेवलप हुआ ना, जो मतलब अब तो क्या खैर अब तो ड्रोन व्रोन से अटैक करने लगे, लेकिन जो बीच में एक दौर रहा था कि सुसाइड बॉम्बर्स बन जाते थे टेररिस्ट, तो सुसाइड बॉम्बिंग का कल्चर ही एलटीटी ने डेवलप किया है, ठीक है। तो जो दूसरी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आई है ना, तालिबान, अलकायदा वगैरह, उनसे पहले से ये एलटीटी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तरह, मतलब इंडिया ने एलटीटी को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दे दिया। कब? जब एलटीटी ने हमारे प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी को क्या कर दिया, एक तरह से आ, मतलब राजीव गांधी को मार दिया, तो ठीक है। तो एलटीटी क्या है, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनती बाद में, लेकिन शुरुआत में उसने जब स्टार्ट किया था ना, तो वो तमिल पॉपुलेशन जो उसकी डिमांड को रिप्रेजेंट कर रही थी, और what were the initial demands, तो recognition of Tamil as an official language. उन्होंने बोल दिया हाँ ऑफिशियल लैंग्वेज तमिल भी रखो, सिन्हाला भी रखो। वो बोलते थे रीजनल ऑटोनॉमी दे दो, नॉर्थ को और ईस्टर्न पार्ट को रीजनल ऑटोनॉमी दे दो, थोड़ी सी उन्हें ज्यादा इंडिपेंडेंस मिल जाए, ठीक है। Equality of opportunity in securing education and jobs, तो जो सिन्हालास को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिल रहा था वही तमिल्स को भी मिल जाए, तो बराबरी आ जाएगी। ये शुरुआती डिमांड थी। लेकिन नाइनटीन एटीज आते आते क्या है, तो ये जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन की हम बात कर रहे हैं, एलटीटी की बात कर रहे हैं, लिबरल तमिल टाइगर ईलम जो है, ठीक है, liberal tiger liberal tigers of Tamil Eelam जो है, ठीक है, तो they were form demanding independent Tamil Eelam. और इन्होंने बाद में क्या बोलना स्टार्ट कर दिया कि अब तो लेके रहेंगे आजादी, मतलब पूरी आजादी मांगने लगे ये लोग, ठीक है। इन्होंने क्या बोल दिया कि हमें श्रीलंका के साथ रहना ही नहीं है, नदर्न पार्ट जो है, ईस्टर्न पार्ट जो है, उसे अलग श्रीलंका बना दिया जाए, नदर्न पार्ट और ईस्टर्न पार्ट को अलग श्रीलंका बना दिया जाए। The distrust between the two communities turned into a widespread conflict. और अब क्या है कि मतलब वो देश मांग रहे अलग तो ये दे देंगे क्या? नहीं। तो इसके चलते क्या है, श्रीलंका में जो मेजोरिटी थी, सिन्हाला स्पीकर जो थे, जो गवर्नमेंट का पावर जिनके पास था, उनके बीच में और तमिल्स के बीच में डिस्ट्रस्ट जो डेवलप हुआ, तो उससे क्या हो गया, उससे कंफ्लिक्ट वाली सिचुएशन डेवलप हो गई है, और वो कंफ्लिक्ट कन्वर्ट हो जाता है किस चीज में, सिविल वॉर में। अब सिविल वॉर कैप्टन अमेरिका वाला नहीं, यहां पे जो सिविल वॉर आएगा आपका वो क्या होता है, सिंपल सी चीज समझो। सिविल वॉर का मतलब क्या होता है, war like situation between the opposing communities, ठीक है, between the different communities within the country, मतलब देश के अंदर ही लोग लड़ रहे हैं। मतलब क्या होता है कि नॉर्मली ये होता है ना कि देश के बाहर से किसी एनिमी ने अटैक किया तो फिर हम देश की आर्मी जाएगी लड़ने, लेकिन जब देश में ही लोग लड़ने लगते हैं तो वो सिविल वॉर होता है। When civilians are fighting among themselves, वो सिविल वॉर होता है। तो वो सिविल वॉर क्यों हुई, कहानी समझ में आई पूरी। वो सिविल वॉर हुई है और the civil war has caused a terrible setback to the social, cultural and economic life of the country. In fact आप देखोगे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वगैरह, खैर श्रीलंका का human development index India India से बेहतर है, ठीक है, लेकिन इस टाइम पीरियड में, सिविल वॉर के टाइम पीरियड में लोगों ने बहुत सारी जानें गंवाई, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो लोगों के साथ अत्याचार हुआ है, तमिल्स का रिप्रेशन हुआ है बड़े लेवल पे, ठीक है, क्योंकि क्या होता है, who is the most powerful institution in the country, state. State मतलब गवर्नमेंट। गवर्नमेंट किसके फेवर में थी, सिन्हालास के, वो मेजोरिटी में थे, और गवर्नमेंट क्या कर रही थी, खूब लपक के पीट रही थी किसको, तमिल्स को। तो तमिल्स के साथ अत्याचार हुआ बहुत ज्यादा, तमिल्स ने भी रिटेलिएट किया, तो तमिल डायस्पोरा जो वर्ल्ड वाइड था उनके सेंटिमेंट जुड़े हुए। इनफैक्ट आप देखोगे तमिलनाडु से सपोर्ट मिला, ठीक है, किसको, एलटीटी को। लेकिन वो जब बाद में क्या है, उन्होंने हमारे ही प्राइम मिनिस्टर के ऊपर हमला कर दिया, तो हमने बोला यार हम तो तुम्हारे इंटरेस्ट की बात करें, तुम हमारे साथ ऐसा करें, भागो, ठीक है। तो आप जैसे देखोगे तो एलटीटी वगैरह, प्रभाकरन, ठीक है, Prabhakaran was the chief of LTT. अब अगर आप देखेंगे ना तो देखो क्या डिमांड थी इनकी, ये डिमांड थी, ये ये चाहते थे, ठीक, नॉर्दर्न, नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट जो है उसको इंडिपेंडेंट कराना चाहते थे। पोज दे रहे हैं अंकल बढ़िया मजे से, ठीक। तो प्रभाकरन जो है 2009 में प्रभाकरन को मार दिया गया था। अभी जो आप देखोगे ना तो राजपक्षा ब्रदर्स वगैरह जो हैं, तो उन लोगों ने कार्यक्रम खत्म कर दिया था प्रभाकरन का। एलटीटी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरह डेवलप हो गई थी। और आप देखोगे ना तो देखो एक एक बचपन से एक सवाल रहता है ना सबके मन में, क्या मतलब यूं ही सोचते हैं हम बस, मैंने तो सोचा था, पता नहीं आप लोग सोचते हो कि नहीं, कि सर टाइगर और लॉयन के बीच में लड़ाई होगी तो कौन जीतेगा, ठीक है, सोचा है कभी ऐसा? तो उसी तरह से क्या है, एलटीटी जो है ना, एलटीटी का सिंबल ही क्या था, liberal tigers of Tamil Eelam, ठीक है। इलम मतलब स्टेट होता है, तमिल वर्ड है इलम, इलम का मतलब स्टेट। तो वो एक तमिल स्टेट बनाना चाहते थे। और श्रीलंका का मैप देखोगे उसमें लॉयन है, तो लॉयन टाइगर लड़ पड़े थे, ठीक है। अल्टीमेटली क्या होता है, लॉयन जो है तो वो मतलब श्रीलंकन आर्मी जो है वो अपनी डोमिनेंस को स्टैब्लिश कर लेती है। सिविल वॉर होता है, बहुत ज्यादा क्या होता है, लॉस होता है। 2009 के बाद चीजें नॉर्मल है, एलटीटी को खत्म कर दिया, प्रभाकरन जो थे उन्हें भी रास्ते लगा दिया, ठीक। So this was all about the majoritarianism in Sri Lanka. क्या लेके जाओगे यहां से, मतलब क्या सीखा हमने? ये देखा कि श्रीलंका और बेल्जियम के दोनों एग्जाम्पल देखे। श्रीलंका की अगर हम बात करें तो श्रीलंका में क्या है, मेजोरिटेरियन, मेजोरिटेरियन स्टेप को जो अडॉप्ट किया गया, ठीक है, तो वो क्या है, which is anti to the power sharing, मतलब power sharing के फेवर में नहीं है, power sharing नहीं हुई मेजोरिटेरियनिज्म के चलते। और उसी के चलते हमने देख लिया कि कितना अत्याचार सहना पड़ा तमिल्स को, और तमिल्स ने भी रिटेलिएट किया। तो मतलब एक तरह से क्या है, सिचुएशन पूरी बिगड़ गई पावर शेयर ना करने से। सोल्यूशन क्या था कि अगर वहीं पे सिन्हालास क्या करते, प्यार से चीजों को खत्म करने की कोशिश करते, सब कुछ खत्म हो जाता, लेकिन वो नहीं किया, पावर शेयर नहीं की, तो क्या क्या देखना पड़ा। अब दूसरा एग्जांपल जो था बेल्जियम, बेल्जियम में भी डिफरेंसेस थे, वहां क्या स्थिति होती है, चलो बेल्जियम चल के देखते हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में, मतलब सीरियसली मत लेना, नेक्स्ट वीडियो में हम बेल्जियम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Accommodation in Belgium. बेल्जियम में अकोमोडेशन किस चीज का। अब देखिए कहानी आपको पता है, आपने एथनिक कंपोजिशन ऑफ बेल्जियम भी समझा है कि फ्लेमिश रीजन है, वेलोनिया रीजन है, डच स्पीकिंग पॉपुलेशन है, फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन है, डच स्पीकिंग पॉपुलेशन मेजोरिटी में, फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन माइनॉरिटी में, यह कंट्री का केस था। अगर कैपिटल सिटी की बात करें ब्रसेल्स की, तो कहानी उल्टी कर दो, कैसे कि हाँ जो कंट्री में माइनॉरिटी में है फ्रेंच, वो फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन क्या है, कैपिटल सिटी में मेजोरिटी में है और डच माइनॉरिटी में है। तो ये रंग बिरंगा सा जो कंपोजिशन है एथनिक कंपोजिशन बेल्जियम का, तो क्या क्या समझ में आया कि बेल्जियम में भी डिफरेंसेस हैं, डाइवर्सिटी है, लेकिन क्या ये डिफरेंसेस और डाइवर्सिटी कंफ्लिक्ट में कन्वर्ट हुआ या नहीं हुआ, क्वेश्चन मार्क लगाना भूल गए, ठीक है, तो यहां लगा दिया। तो क्या ये डिफरेंसेस और जो डाइवर्सिटी है वो कंफ्लिक्ट में कन्वर्ट हुई या नहीं हुई? तो स्पॉइलर देता हूं कि बेल्जियम में डिफरेंसेस कंफ्लिक्ट्स में कन्वर्ट नहीं हुए, जैसा कि आप कहां देख के आए हो, श्रीलंका के केस में देख कर आए हो। तो सवाल यह आता है अब कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, ठीक है। बेल्जियम में जो डिफरेंसेस थे, डाइवर्सिटी थे, उससे कंफ्लिक्ट्स क्यों डेवलप नहीं हुए, ठीक है, उससे कंफ्लिक्ट्स क्यों डेवलप नहीं हुए? तो the Belgian leaders took a different path. The simple reason is the Belgian leaders took a different path, ठीक है। Try to understand the significance of this line. मैंने क्या बताया कि डिफरेंसेस डिवीजन में कन्वर्ट होंगे या नहीं होंगे वो इस चीज पर निर्भर करता है कि आपके लीडर्स कितने पीसफुल तरीके से उन डिफरेंसेस को सेटल डाउन करने का प्रयास करते हैं या नहीं करते हैं। श्रीलंका में क्या हुआ था, मेजोरिटेरियनिज्म वाला सुपड़ा घुमाया किसने, सिन्हाला लीडर्स ने। लेकिन बेल्जियम में ऐसा नहीं होता है। बेल्जियम के जो लीडर्स थे उन्होंने एक अलग रास्ता अपनाया। वो क्या रास्ता अपनाया, they recognise the existence of regional differences and cultural diversity. उन्हें ऐसा लगा कि नहीं, अगर डाइवर्सिटी है तो उस डाइवर्सिटी को ड्यू रिकॉग्निशन दिया जाना चाहिए, ना कि मेजोरिटेरियनिज्म बिलीफ के चलते सिर्फ मेजोरिटी कम्युनिटी डोमिनेट करे, ये सोचा जाना चाहिए, ठीक है। तो देखो अब आपको एक अच्छी चीज बताता हूं मैं, क्या है कि आप कंपेयर कंट्रास्ट करते चलना। आपने पिछले वीडियो में श्रीलंका में जो मेजोरिटेरियनिज्म की पॉलिसी अडॉप्ट करी थी, जो पावर शेयर नहीं किया था, वो चीज पढ़ के आए हो ना, तो आप कंपेयर और कंट्रास्ट करते चलना बेल्जियम के साथ में कि बेल्जियम में ऐसा क्या अलग था, ठीक है। लास्ट में कंक्लूजन करवाऊंगा खुद से ही, ठीक है। तो आप कंपेयर और कंट्रास्ट करते चलना चाहिए कि मेरे जवाब देने से पहले आपके मन में जवाब आ जाना चाहिए, ठीक है। चलो तो आगे बढ़े। अब आपको ये समझना है कि बेल्जियम में भी डिफरेंसेस डाइवर्सिटी थी, लेकिन वो कंफ्लिक्ट में कन्वर्ट क्यों नहीं हुए, क्योंकि वहां के लीडर्स ने अप्रोच अलग रखी। अप्रोच का ही तो खेल होता है पूरा, ठीक है। तो वहां के लीडर्स ने अप्रोच अलग रखी, ऐसी क्या अलग अप्रोच रखी, ठीक है। तो जैसे अगर आप देखोगे बेल्जियम है ना, लोग खुश हैं, मतलब लोग खुश हैं, वहां पे अलग अलग French speaking, Dutch speaking, German speaking population रह रही है, साथ में मिलके खा रहे हैं, पी रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, वहां पे लोग खुश हैं, कारण कि वहां पे जो स्टेप्स अडॉप्ट की गई हैं। तो some of the elements of Belgian model of accommodation are, Belgian model of accommodation समझो कि बेल्जियम में किस तरह से आ, कह सकते हैं कि उन्होंने अपनी डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया। अब सुनो मेरी बात, मतलब बोलोगे सर बात ही सुनाते रहते हो। आ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थ्योरी पार्ट पे यहां से ये भी आ सकता है। क्या आ सकता है कि जैसे हमने देखा कि how majoritarianism was practised in Sri Lanka, explain, तो बताना होगा सबकी 1956 में एक्ट पास कर दिया, सिन्हाला लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज, बुद्धिज्म को स्टेट रिलीजन बना दिया, रिजर्वेशन दे दिया सिन्हालास को, ठीक है। तो वैसे ही आ सकता है कि बेल्जियम ने ऐसा क्या किया कि वहां की डाइवर्सिटी को अकोमोडेट कर पाए। What were the accommodative steps taken in the Belgium. देखो शब्द बदल जाएंगे, एसेंस वही रहेगा क्वेश्चन का, बिलीव मी एसेंस वही रहेगा। और ये जो एक एक टॉपिक पढ़ने वाले हो ना, पांच टॉपिक, इन पांच टॉपिक से बाहर क्वेश्चन आएगा भी नहीं इस चैप्टर से, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव टाइप में तो आपको थ्योरी ध्यान में रखना है अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ गए तो, ठीक है। तो some of the elements of Belgian model of accommodation are, क्या है वो बेल्जियन मॉडल ऑफ अकोमोडेशन के, कि 1970 से 1993, ठीक है, इन सालों में क्या होता है, they have amended their constitution 4 times, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड किया बेल्जियम की, बेल्जियम की जो गवर्नमेंट है, they have amended their constitution, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार बार अमेंडमेंट किए। और अमेंडमेंट ये बार बार संशोधन क्यों किया जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशन में, ताकि वो डाइवर्सिटी को अकोमोडेट कर पाए। अच्छा, क्या डिमांड है तुम्हारी ये, चलो, तो उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को उस तरह से स्ट्रक्चर किया कि डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया जा सके। तो बिटवीन, और यही पॉइंट्स आपको लिखना है, 5 नंबर का क्वेश्चन आता है, 1 2 3, ठीक है, 1 2 3 4 5, तो इस तरह से 5 नंबर पे क्या है, 5 सब, अ, पॉइंट्स जो आपको ये ध्यान रखना है। तो between 1970s and 1993 they amended their constitution 4 times so as to work out an arrangement that would enable everyone to live together within the same country, ठीक है, ताकि क्या है सभी लोग, अ, सेम कंट्री के अंदर प्यार मोहब्बत से रह सके। तो इसी के लिए क्या सबको स्कोप दिया, सबके साथ पावर शेयर की, सबको जगह दी अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बेल्जियम ने, ठीक है, बेल्जियम ने। अ, अ, फिर आगे अगर देखते हैं बेल्जियन कॉन्स्टिट्यूशन के बाद कि constitution prescribes that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in central government and you have to compare and contrast with the Sri Lanka. Sri Lanka में सिन्हालाज मेजोरिटी में थे, तो उस-, उन्होंने क्या सोच लिया कि बस अब तो सिन्हाला लीडर्स, सिन्हाला के लीडर्स, सिन्हाला की सुप्रीमेसी, सिन्हाला की मेजोरिटी। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बोला कि कोई भी मेजोरिटी में हो, कोई भी माइनॉरिटी में हो, जो डच और फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर्स रहेंगे वो बराबर बराबर कर दो। फॉर एग्जाम्पल 100 मिनिस्टर होंगे तो 50-50 दोनों के रखेंगे भाई, ताकि बाद में लड़ाई झगड़ा ना हो, ठीक है। तो अब क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट का आप नेचर देखोगे तो क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट का नेचर ऐसा है कि पावर दोनों ही के बीच में शेयर कर दी है। Power sharing का क्लियर कट एग्जांपल रिफ्लेक्ट हो रहा है ना, जो कि एब्सेंट था कहां, श्रीलंका के केस में। वहाँ उन्होंने बोल दिया जो मेजोरिटी उसके पास पावर रहे, मेजोरिटेरियनिज्म था वहाँ, ठीक है। तो दूसरा अगर आप जैसे देखेंगे, दूसरा जो मेजर पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जो अकोमोडेटिव पॉइंट रहा बेल्जियम का, वो क्या रहा कि यहां डच और फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर्स को इक्वल नंबर मिलेगा सेंट्रल गवर्नमेंट में, ठीक है। और इसका एक फायदा भी था, पता है इसका फायदा क्या था कि जब दोनों ही कम्युनिटीज के मिनिस्टर्स बराबर बराबर नंबर में है ना, तो इससे कोई भी एक कम्युनिटी के मिनिस्टर्स मेजोरिटी में नहीं होंगे, तो कोई भी एक कम्युनिटी अपनी डोमिनेंस एस्टैब्लिश नहीं कर पाएगी। मतलब लॉ पास करना है तो दोनों ही कम्युनिटी की बात मानना पड़ेगी ना। Thus no single community can make decision unilaterally, तो कोई भी एक कम्युनिटी अंधाधुंध यूनिलैटरली डिसीजन नहीं ले सकती है, दोनों ही कम्युनिटी की राजी, अ, मतलब कह सकते हैं सहमति जो है वो जरूरी रहेगी, ठीक है। यूनिलैटरल डिसीजन नहीं लिए जा सकते किसी भी एक कम्युनिटी के द्वारा, ठीक है। तो एक तर, ये क्या है, एक तीर से दो निशाने लग गए। अब देखो क्या है तीसरा पॉइंट जो है, तो many powers of central government have been given to the state governments. अब यहाँ पे भी Power Sharing हो रही है, ठीक है। चश्मा थोड़ा साफ करके देखो तो एक तरह से और Power Sharing समझ में आएगी कि डिफरेंट कम्युनिटीज के बीच में पावर शेयर हुआ, बढ़िया है, ताली बजा दो। लेकिन उसी के साथ साथ क्या हो रहा है, यहाँ पे आप देखोगे डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट जो है कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये कंट्री है, सेंट्रल गवर्नमेंट मान लो ब्रसेल्स में बैठी थी, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी कंट्री के लिए थी तो उसके पास पावर थी, लेकिन फिर जो अलग अलग प्रोविंसेस थी ना, जैसे हमने फ्लेमिश रीजन देखा था, ठीक है, वेलोनिया वाला रीजन देखा था, उसके अंदर भी अलग अलग स्टेट्स थे। तो क्या हो रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से पावर बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट को दे दी ताकि स्टेट गवर्नमेंट अपने अपने स्टेट को संभाल ले, ठीक है। तो पावर शेयर हो रहा कहां पे, सेंट्रल लेवल से स्टेट लेवल के बीच में। फेडरलिज्म ये आप कहां पढ़ोगे पता है, अभी इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक में भी पढ़ोगे और अगला चैप्टर भी पढ़ोगे। फेडरलिज्म आपकी class 10 civics की बुक का एक इंपॉर्टेंट आइडिया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो पढ़ेंगे हम। तो इस तरह से क्या हो रहा है, पावर शेयर कहां हो रही है, सेंट्रल लेवल पे भी और स्टेट लेवल पे भी। तो many of the power of central government have been given to state governments of the two regions of the country, Flemish और वेलोनिया रीजन को। The state government are not subordinate to the central government. तो अब एक चीज समझना होगा कि स्टेट गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट नहीं, सबॉर्डिनेट नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट भी क्या है, बराबर ही है सेंट्रल गवर्नमेंट के। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पूरी कंट्री की पावर है, तो स्टेट गवर्नमेंट के पास में उस कंट्री के स्पेसिफिक स्टेट की उतनी ही पावर है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, एक मॉडल जो है power sharing का यहाँ पे ये भी देखने को मिल रहा है आपको, जिससे अकोमोडेशन हो, ठीक है, जिससे अकोमोडेशन हो। और देखो क्या होता है, फिर अगर हम बात करें तो ब्रसेल्स की अगर हम बात करें, ठीक है, ब्रसेल्स मतलब कैपिटल सिटी की बात कर रहे हैं। अब जैसे पूरी कंट्री की गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट आपको दिल्ली में देखने को मिलती है, लेकिन दिल्ली की भी तो अपनी एक गवर्नमेंट होती है, ठीक है, दिल्ली की भी जैसे आम आदमी पार्टी की एक गवर्नमेंट है, तो वैसे ही क्या है कि ब्रसेल्स जो है, तो ब्रसेल्स में सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, लेकिन उसके अलावा ब्रसेल्स की भी तो कैपिटल सिटी की भी तो अपनी एक गवर्नमेंट होगी, ठीक है। तो Brussels has a separate government in which both the communities have equal representation. अब यहां देखो, जिस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या बोल दिया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट में फ्रेंच और डच, डच स्पीकिंग मिनिस्टर्स बराबर बराबर रहेंगे, वैसे ही जो सिटी है ब्रसेल्स, जहां पे मेजोरिटी में कौन है, फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन है, और थोड़ी बहुत मेजोरिटी भी नहीं, 80%, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि देखो सेंट्रल लेवल पे जब क्या हो रहा है, जब सेंट्रल लेवल, सेंट्रल लेवल पे डच स्पीकिंग कम्युनिटी जो है वो इक्वल रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट कर रही है despite the fact that they are in the majority, तो उन्होंने बोला कि नहीं, आपने एहसान करा है, हम भी करेंगे, एहसान तो चुकाएंगे ना। तो वैसे क्या है कि French speaking people also accepted the equal representation in Brussels, ठीक है। तो ब्रसेल्स में भी क्या है, इक्वल रिप्रेजेंटेशन आपको देखने को मिलेगा। किसका इक्वल रिप्रेजेंटेशन आपको देखने को मिलेगा? फ्रेंच और डच स्पीकिंग पॉपुलेशन का, ठीक है। तो ब्रसेल्स का भी यहाँ पे एक क्लियर कट केस आपको समझ में आ रहा है कि पावर शेयर हो रही है अमंग द डिफरेंट कम्युनिटीज, ठीक। अब आप ये देखोगे चौथा एक और जो पॉइंट है, मतलब पांचवा पॉइंट है, एक हो गया, दो हो गया, तीन इधर हो गए। अब जो पांचवा पॉइंट आपको ध्यान रखना है वो क्या है कि central government, state government, capital city Brussels की गवर्नमेंट, उन सबके बीच में तो पावर शेयर हो रही है, साथ ही साथ में क्या है, apart from the central and state government there is third kind of government, ठीक है। थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट है जो अलग अलग सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर कर रही है, और वो थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट क्या है, वो है कम्युनिटी गवर्नमेंट। अब कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या है, सुनो मेरी बात, एक बात बताता हूं मैं प्यारी सी, क्या कि इसमें कंफ्यूजन है, ठीक है, मुस्कुराओ जरा ईमानदारी से, इसमें कंफ्यूजन रहता है ना सर, कम्युनिटी गवर्नमेंट समझ नहीं आता है, अभी समझ में आएगा, देखो क्या है। तो community government is elected by the people belonging to one language community. यहां पे वन लैंग्वेज कम्युनिटी का मतलब क्या होता है पता है, कि जैसे डच स्पीकिंग पॉपुलेशन है, तो अब डच स्पीकिंग पॉपुलेशन जो जरूरी नहीं है कि ऐसा मतलब लक्ष्मण रेखा खींच दी कि डच स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है तो फ्लेमिश रीजन से वेलोनिया वाले रीजन में जा ही नहीं सकते हैं। कुछ डच स्पीकर्स जो हैं, ठीक है, डच लैंग्वेज बोलने वाले जो लोग होंगे वो कहाँ रह रहे होंगे, वो वेलोनिया वाले रीजन में भी रह रहे होंगे ना। तो कंट्री के अलग अलग पार्ट में, जैसे ये बेल्जियम है तो बेल्जियम में हमने ये देख लिया कि majority of the Dutch speakers are in the northern part, लेकिन कुछ डच स्पीकर्स इधर उधर क्या होंगे, फैले हुए भी तो होंगे, ठीक है। तो अब क्या होता है, जो थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट का अरेंजमेंट निकाल के लाए कहां पे, बेल्जियम में, वो थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट को क्या कहा जाता है, कम्युनिटी गवर्नमेंट कहा जाता है। और कम्युनिटी गवर्नमेंट की कहानी क्या है कि यहां पे people belonging to one language community, मतलब जितने भी डच स्पीकर्स हैं वो सब मिलके एक गवर्नमेंट चूज करेंगे, irrespective of the fact that where they are living, ठीक है। मतलब वो कहीं भी रह रहे हो देश में, लेकिन सारे डच स्पीकिंग पॉपुलेशन एक गवर्नमेंट के लिए वोट करेंगे और वो डच वो, वो जो वो, वो जो, वो जो गवर्नमेंट रहेगी तो डच कम्युनिटी गवर्नमेंट रहेगी, ठीक है। वैसे ही फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन वो कहीं भी रह रहे हो, इधर रह रहे हो उधर रह रहे हो कहीं भी रह रहे हो, वो सब फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन अपनी जो फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट को चूज करेंगे। अब ये कम्युनिटी गवर्नमेंट क्यों बनाई जा रही है, तो जो भी सेंसिटिव इश्यूज होंगे, सेंसिटिव इश्यूज जैसे कि अगर मान लो कि लैंग्वेज से रिलेटेड कोई चेंज लाना है सब, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, कल्चर से रिलेटेड कोई चेंज लाना है, तो ये ना सेंट्रल गवर्नमेंट लाएगी ना स्टेट गवर्नमेंट लाएगी, ये कम्युनिटी गवर्नमेंट लाएगी। और कम्युनिटी गवर्नमेंट लाएगी तो क्या सारे लोग मानेंगे उस बात को? बिल्कुल मानेंगे। क्यों? क्योंकि कम्युनिटी गवर्नमेंट उसी कम्युनिटी के लोगों के द्वारा चूज की गई है। आया समझ में? तो कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या है? Community government is elected by the people belonging to one language community. आया समझ में? छप गया, ठीक है। Dutch, French and German speaking population. देखो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन, आप सोच रहे होंगे सर बेचारे जर्मन भी तो है वन परसेंट, उनके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा, करेंगे, ठीक है। तो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन सब अपनी अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाएंगे, तो no matter where they live, country में कहीं भी रह रहे हो आप कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाओ, ठीक है। This government has the power regarding cultural, educational and language related issues. और ये जो गवर्नमेंट बनेगी, इस गवर्नमेंट के पास में पावर होगी किस चीज को लेकर, कल्चर, एजुकेशनल और लैंग्वेज रिलेटेड इश्यूज को लेकर कि हाँ कल्चर से जुड़ा हुआ, एजुकेशन से जुड़ा हुआ, लैंग्वेज से जुड़ा हुआ कोई मुद्दा है तो उस पर सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट डिसीजन ना ले, कम्युनिटी गवर्नमेंट ले। क्यों? क्योंकि कम्युनिटी के, अ, लैंग्वेज से, कम्युनिटी के कल्चर से जुड़ा हुआ एक वो इशू है, ठीक है। तो ये जो अरेंजमेंट लाया कहां पे, ये जो अरेंजमेंट लाया गया था बेल्जियम में, ठीक है, वो बहुत अकोमोडेटिव था। मतलब उसने क्या कर लिया, जितने भी डिफरेंसेस थे ना सबको ऐसा क्या कर लिया, सबको अपने अंदर समा लिया डिफरेंसेस को, ठीक है, सारे डिफरेंसेस को क्या कर दिया, खत्म कर दिया और पीसफुली सेटल डाउन करने की कोशिश करी इन डिफरेंसेस को। तो इसी कारण से वो डिफरेंसेस डिवीजन में कन्वर्ट नहीं हुए, जो कि श्रीलंका नहीं कर पाया था। आया समझ में? और अब जैसे अगर आप देखोगे तो बेल्जियन मॉडल भी बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, एक स्टेट गवर्नमेंट, एक कम्युनिटी गवर्नमेंट, एक सेंट्रल गवर्नमेंट, एक कैपिटल सिटी की गवर्नमेंट, बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है ना। आदमी वोट करते करते ही भूल जाएगा कि किसको वोट देने जाना था, ठीक है, मतलब कंफ्यूज हो सकता है इंसान। लेकिन इतने कॉम्प्लिकेटेड मॉडल को अडॉप्ट फिर भी किया गया। क्यों? क्योंकि these arrangements have worked well so far, ठीक है। अभी तक ये अरेंजमेंट्स के चलते क्या है कि वो डिफरेंसेस से डिवीजन में कन्वर्ट नहीं होने दिया उन डिफरेंसेस को, ठीक है। They help to avoid civic strife between the two major communities and a possible division of country on linguistic lines, ठीक है। तो they help to avoid civic strife. अब जब इस तरह का अरेंजमेंट लाए तो उससे क्या है, सिविलियंस लड़े भिड़े नहीं, प्यार मोहब्बत से बैठे रहे, ठीक है। When many countries of Europe came together to form the European Union, सुनो एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं।
यूरोपियन यूनियन जो इसके प्रयास तो 1950 से चल रहे थे, लेकिन यूरोपियन यूनियन फॉर्मली बनता कहाँ है? मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी साइन की जाती है नीदरलैंड में, ठीक है, बेल्जियम के बाजू वाला देश नीदरलैंड में 1993 में। तो जब यूरोपियन यूनियन बनाने की बारी आई थी ना, तो उन्होंने बहुत सारे यूरोप की जब कंट्रीज यूरोपियन यूनियन बनाने आए तो उस समय पर उन्होंने ब्रसेल्स को अपना कैपिटल हेडक्वार्टर बनाने का प्रयास किया। मतलब उन्होंने तय किया कि ब्रसेल्स में अपना हेडक्वार्टर बनाएंगे। क्यों? क्योंकि ब्रसेल्स ने कितने शांतिपूर्ण तरीके से अपनी डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया था ना, तो उससे इंस्पायर होते हुए उन्होंने बोल दिया नीदरलैंड में मीटिंग कर लेते लेकिन कैपिटल कहां बनाएंगे, ब्रसेल्स में ही बनाएंगे, ठीक है। तो Brussels was chosen as its headquarter. तो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर कहां है? ब्रसेल्स में। ये आपका एक ऑब्जेक्टिव टाइप का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो you have to read between the lines, question कहीं से भी आ सकता है, क्वेश्चन कहीं से भी उड़ता उड़ता आ जाएगा, आपको तैयार रहना होगा, ठीक है, आपको तैयार रहना होगा, फाइन। तो this was the accommodation in Belgium. Belgium में किस तरह से अकोमोडेशन हुआ वो मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझा दिया और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया है, ठीक है। अब जरा कंक्लूजन पे आओ, अब यहां काम की चीजें। अब हम नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ेंगे ना वो क्या है, देखो वो ये है why power sharing is desirable. तो आपने देखा श्रीलंका का केस, आपने देखा बेल्जियम का केस, दोनों ही जगह क्या हो रहा है, दोनों ही जगह आप देखेंगे तो क्या है, दोनों ही जगह डेमोक्रेटिक सिस्टम था, ठीक है, डेमोक्रेटिक सिस्टम था, लेकिन उस डेमोक्रेटिक सिस्टम में श्रीलंका में अलग रिजल्ट निकल के आए, बेल्जियम में अलग रिजल्ट निकल के आए। फैक्टर क्या है? फैक्टर था Power Sharing का। श्रीलंका ने पावर शेयर नहीं करी, भुगतो, ठीक है। बेल्जियम ने पावर शेयर करी तो क्या हुआ, आपने देखा कि वहां पे शांति बनी हुई थी, बनी हुई है, ठीक। तो इस तरह से क्या है कि Power Sharing की जो सिग्निफिकेंस है वो इन दोनों स्टोरी के माध्यम से समझाया गया है। तो जो राम श्याम की कहानी से चालू किया था हमने, ठीक है, तो मोरल ऑफ द स्टोरी, कहानी का सार समझ में आया ना कि why power sharing is desirable. अब ये सवाल भी है और why power sharing is desirable answer क्या लिखोगे आप? तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, why power sharing is desirable जो छुटकू सा टॉपिक है उससे समझेंगे, क्योंकि उस पर इंपॉर्टेंट थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आता है, सीधा क्वेश्चन बनता है why power sharing is desirable. Moral potential, दोनों रीजन को हम नेक्स्ट वीडियो में समझने वाले हैं। तो I hope आपको यहां तक चैप्टर बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया है। आगे हम मिलते हैं अगले टॉपिक के। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे why power sharing is desirable. I can say the most important topic और क्वेश्चन, व्हाटएवर you want, ठीक है, most important topic and question of this chapter. देखिए आपने अभी तक क्या पढ़ा है, तो आपने बेल्जियम की स्थिति समझी पूरी तरह से, आपने श्रीलंका की स्थिति समझी पूरी तरह से। अब बेल्जियम को समझा, श्रीलंका को समझा, और दोनों को ही समझते समझते आपको एक चीज ये समझ में आ गई होगी कि बेल्जियम में जो हुआ ठीक हुआ, श्रीलंका में जो हुआ वो गलत हुआ। क्यों? क्योंकि श्रीलंका में पावर शेयर नहीं की गई थी, बेल्जियम में पावर शेयर की गई थी, ठीक है। बेल्जियम में पावर शेयर किया गया तो उसके चलते क्या है, अकोमोडेशन हुआ। श्रीलंका में पावर शेयर नहीं किया गया, इसके चलते क्या होता है, सिविल वॉर सफर करना पड़ा, भुगतना पड़ा।
ठीक, तो हम कह सकते हैं कि Power Sharing बढ़िया चीज है, एकदम Power Sharing जरूरी है। एक आप कहेंगे कि डेमोक्रेसी में, एक डेमोक्रेटिक सेटअप में पावर को शेयर करना क्या हो जाता है, एसेंशियल हो जाता है। अब लेकिन समस्या कहां होती है पता है, कहां प्यारे बच्चे फंस जाते हैं। अब पूछ लिया कि why power sharing is desirable, अब आप कहानी लिखते बैठोगे सर वो देखो ऐसा हुआ था ना श्रीलंका में, तो उस कारण से क्या है कि पावर शेयर करना चाहिए था, बेल्जियम में करिए, लेकिन ये मायने नहीं रखता है। मायने क्या रखता है, you are required to have a precise answer on this question, why power sharing is desirable and how you are going to have that precise answer. ठीक है, तो वो कैसे आएगा, वो ऐसे आएगा, मतलब there are two reasons why power sharing is desirable. ठीक है, one is moral and the another one is prudential. अब पलटी करवा दो इसको जरा, ठीक है, पलटी कैसे करवा दो, तो हम यहां लिखेंगे प्रूडेंशियल। ठीक है, तो एक प्रूडेंशियल रीजन होता है। प्रूडेंशियल का मतलब क्या होता है समझते हो? प्रूडेंशियल का मतलब होता है प्रूडेंट, प्रूडेंट मतलब समझदारी, ठीक है, और मॉरल, यहां पे हम मॉरल की बात करेंगे, ठीक है, तो मॉरल मतलब क्या होता है, नैतिक होता है, जिसमें हम क्या कहते हैं कि मोरालिटी होना चाहिए, मॉरल साइंस पढ़ा है, पढ़ा है छोटी क्लासेस में, ठीक है, तो उस तरह से क्या होता है, एक प्रूडेंशियल रीजन होता है, एक मॉरल रीजन होता है। एक एक से दोनों को समझते हैं, दोनों को अच्छे से समझाऊंगा, एक बढ़िया सा आंसर लिख सकते हो आप। प्रूडेंशियल की अगर हम बात करें ना, तो देखो why power sharing is desirable because of two reasons. एक तो प्रूडेंशियल रीजन है, दूसरा मॉरल रीजन है। प्रूडेंशियल का मतलब क्या होता है, ग्लॉसरी को समझो। प्रूडेंशियल का मतलब होता है समझदारी भरा हुआ, समझदारी भरा हुआ, ठीक है, एक प्रूडेंट डिसीजन, समझदारी भरा हुआ समझाता हूं मैं आपको, ठीक है। उधर से क्या आ रहा है, एक मतलब कह, कह लीजिए उधर से एक तरीके से क्या हो रहा है, एक बहुत आ, कह सकते हैं पागल सा बैल आ रहा है, ठीक है, वो क्या है मतलब बहुत गुस्से में है, बुल फाइट करने के मूड में है पूरी तरह से। तो अब क्या होगा कि आप उसके सामने जाके खड़े हो जाओगे क्या क्या आ बैल मुझे मार, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो एक प्रूडेंट डिसीजन नहीं होगा ना। वो प्रूडेंट डिसीजन क्यों नहीं होगा, क्योंकि वो तो ऐसा है कि आप खुद बैल को, मतलब बैल आ रहा है, आपने बोल दिया हाँ आ बैल मुझे मार वाली, वो जो कहावत है ना, वो कहावत आपने सिद्ध कर दी है, तो वो एक प्रूडेंट डिसीजन नहीं होगा आपका, ठीक है। तो उसी सेंस में क्या है, एक प्रूडेंशियल रीजन क्या होगा कि हम पावर शेयर करेंगे ना, तो पावर शेयर करने से क्या होगा, power sharing is good because it helps to reduce the possibility of conflict between social groups, ठीक है। Power Sharing का प्रूडेंशियल रीजन ये है, समझदारी भरा हुआ डिसीजन ये है कि आप जब पावर को शेयर कर दोगे तो उससे जो पॉसिबिलिटी ऑफ कंफ्लिक्ट है वो कम हो जाएगी। श्रीलंका से जरा जोड़ के देखो, मतलब श्रीलंका वाले एग्जाम्पल से जोड़ के देखो। श्रीलंका वाले एग्जाम्पल में हमने क्या समझा था कि वहां पे पावर सिन्हालाज ने अपने पास रख ली, इसी कारण से तमिल्स एलिनिएटेड फील करने लगे, ठीक है, तमिल्स एलिनिएटेड फील करने लगे, तमिल्स ने रिटेलिएट करा, रिटेलिएट करा तो सिविल वॉर हुआ, ठीक। अगर समझदारी भरा वाला डिसीजन क्या होता है यहां पे कि सिन्हालाज अपने पास पूरी पावर ना रखते हुए पावर को छोड़ देते, तमिल्स को पावर दे देते, तो क्या लड़ाई होती? नहीं होती। तो समझदारी क्या होती है? समझदारी ये होती है कि आप पावर शेयर कर दो। तो इस सेंस में प्रूडेंशियल रीजन क्या है? Power sharing is good because it helps to reduce the possibility of conflict. Differences हैं, डिफरेंसेस कंफ्लिक्ट में, डिवीजन में बदले नहीं है, ठीक है, लेकिन बदल सकते हैं, तो उन्हें बदलने से रोका भी जा सकता है। कैसे? कि आप कुछ समझदारी भरा वाला काम करो, जैसे बेल्जियम ने करा। बेल्जियम ने क्या समझदारी अपनाई कि उन्होंने पावर शेयर कर दी है। अब इसको बहुत ग्राउंडेड लेवल पर अगर समझे, एक परिवार में दो बच्चे हैं, ठीक है, बड़े भाई को क्या सारी फैसिलिटीज दे दी, सारी पावर्स दे दी, तो छोटा भाई एलिनेटेड फील करेगा कि नहीं? कितने छोटे हैं बताना और कि, कितने छोटे इस चीज से गुजर रहे हैं, ठीक है। उन्हें ऐसा लगता है कि यार सब इसके लिए क्यों है, सारी पावर इसके लिए क्यों, सारे बेनिफिट्स इसके लिए क्यों, ठीक है। इनफैक्ट क्या होता है, कपड़े भी बड़े के छोटे होते हैं जब छोटे को मिलते हैं, ठीक है। तो उसके चलते क्या होता है, छोटा भाई एलिनेटेड फील करता है। और वहीं पे क्या है कि बड़े और छोटे के बीच में इस तरह से डिस्क्रिमिनेशन ना करते हुए बराबर बराबर दोनों को पावर बांट दी जाए तो फिर जो पॉसिबिलिटी ऑफ कंफ्लिक्ट है वो होगी ही नहीं, है ना। तो प्रूडेंशियल रीजन क्या होता है, प्रूडेंशियल रीजन, ओ ये मिटाना नहीं था, ठीक है। प्रूडेंशियल रीजन क्या होता है, तो अगर हम प्रूडेंशियल रीजन की बात करें तो प्रूडेंशियल रीजन ये होता है कि वो उससे आप जो पॉसिबिलिटी ऑफ कंफ्लिक्ट है उसे रिड्यूस कर लेते हो। इसे और अच्छे से समझेंगे अभी हम, ठीक है। और मॉरल रीजन में आपको हेडिंग क्या देना है, another reason why power sharing is desirable is moral reason, ठीक है। And what is the moral reason? Power sharing is the very spirit of democracy. This is the moral reason कि डेमोक्रेसी की बेसिक स्पिरिट ही क्या है, डेमोक्रेसी की बेसिक स्पिरिट ही ये है कि आप पावर शेयर करो। फॉर एग्जाम्पल, मतलब जैसे कुछ क्या होता है ना, आ, कुछ बेसिक्स होते हैं हर चीज के। बेसिक्स क्या होते हैं कि आप कह रहे हैं कि आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं, ठीक है। आखिर अच्छे स्टूडेंट को तो मैं डिफाइन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि हर स्टूडेंट अपने आप में अच्छा है, ठीक है। तो हम एक अच्छे इंसान की बात करते चलो, ठीक है, एक अच्छे इंसान की बात करते हैं। आप कह रहे हैं कि एक मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ, ठीक है, आप बहुत अच्छे इंसान हो, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप बहुत अच्छे इंसान हो और आप जगह जगह पे क्या कर रहे हैं, सारी गलत ट्रेट्स को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। गलत ट्रेट्स को मतलब आप झूठ बोल रहे हैं, आप पंचुअल नहीं है, ठीक है, आप चोरी कर रहे हैं। तो ये क्या है, आप गलत ट्रेट्स को रिफ्लेक्ट कर रहे हो और बोल क्या रहे हैं कि आप एक अच्छे इंसान हो, ठीक है। तो ऐसी तरह से क्या है कि श्रीलंका चिल्ला रहा है गला फाड़ फाड़ के कि Sri Lanka is a democratic country, ठीक है, श्रीलंका में डेमोक्रेसी है, लेकिन वो डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में आप पावर शेयर नहीं करोगे ना तो आपकी डेमोक्रेसी खोखली है अंदर से, आया समझ में? तो मतलब वो डेमोक्रेसी किसी काम की नहीं है। तो डेमोक्रेसी में power sharing जो होता है, power sharing is the very spirit of democracy. मतलब डेमोक्रेसी की बात करोगे तो उस डेमोक्रेसी के अंदर क्या होना चाहिए, power sharing तो होना चाहिए। It is the basic essence, it is the feature of democracy to to share the power among the different groups, ठीक है, डिफरेंट कंस्टिट्यूएंट यूनिट्स। तो पावर शेयर करना तो डेमोक्रेसी का क्या हो जाता है, डेमोक्रेसी मतलब जैसे हमने देखा ना कि एट्रीब्यूट्स होते हैं कुछ, तो डेमोक्रेसी का एक एट्रीब्यूट क्या है कि पावर शेयर किया जाए। तो उस सेंस में सिर्फ बोल देने से कि डेमोक्रेसी काम नहीं चलता है, आपको वो दिखाना भी पड़ेगा, वो रिफ्लेक्ट भी होना चाहिए। तो उस सेंस में what is the moral reason कि आप डेमोक्रेसी का टाइटल पहन के घूमोगे ना उससे कुछ नहीं होगा। You have to reflect the attributes of democracy and one of the attribute of democracy is power sharing. तो power sharing is the is the very spirit of democracy. आया समझ में? अब चलो जरा देख लेते हैं। तो आंसर लिखने को आएगा आपको क्वेश्चन अगर कि ये मॉरल पोटेंशियल पलटा लेना, हाँ, तो अगर आप क्वेश्चन लिखने को आता है क्या है, why power sharing is desirable, तो मॉरल रीजन और प्रूडेंशियल रीजन है। मॉरल रीजन क्या है कि it helps to reduce the possibility of conflict. Prudential reason क्या है, it is the basic spirit of democracy. Prudential reason पे अगर आप एक बार फोकस करें तो देखो क्या होता है कि सोसाइटी में आप देखते हो सोशल कंफ्लिक्ट्स होते हैं, ठीक है, social conflict often leads to violence and political instability, ठीक है, समझना अच्छे से। अब क्या हो रहा है, प्रूडेंशियल रीजन ये है कि उससे क्या है, पॉसिबिलिटी ऑफ कंफ्लिक्ट रिड्यूस हो जाती है। कैसे कि डाइवर्सिटी है और उस डाइवर्सिटी के बीच में अगर क्या होता है कंफ्लिक्ट होता है तो कंफ्लिक्ट होगा, लड़ाई दंगे होंगे, सिविल वॉर होगा, तो क्या होगा, वायलेंस, इनस्टेबिलिटी। अब वायलेंस होगा तो उससे क्या होगा, सरकारें जो है ना, वो भी क्या है, स्टेबल नहीं रह पाएगी, इंस्टेबिलिटी आएगी। तो अब ये सारी देखो क्या होता है कि जैसे आप मान लो आपको क्या छोटा सा घाव हुआ, आपने ध्यान नहीं दिया, वो घाव बड़ा हो गया, वो घाव बड़ा हो गया, आपकी उंगली काटना पड़ रही है, ऐसा नहीं होगा कभी, ठीक है। लेकिन ये क्या हो रहा है कि गलती कहां से थी, वो जहां पे छोटा सा घाव था आपको वहीं ध्यान देना चाहिए था। तो उसी की तरह क्या है कि पावर शेयर कर दोगे तो प्रूडेंशियल रीजन ये बता रहा है कि पावर शेयर कर दोगे तो सारी समस्या ही खत्म है, नहीं तो क्या होगा, वो डिफरेंसेस जो है सोशल कंफ्लिक्ट में कन्वर्ट होंगे, सोशल कंफ्लिक्ट से क्या होगा, आ, मतलब वायलेंस होगा, वायलेंस से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आएगी, तो हो सकता है डेमोक्रेसी को ही उछाल दिया जाए, ठीक है, डेमोक्रेसी का ही फुटबॉल बना दिया जाए। तो उसके चलते क्या है, social conflict often leads to violence and political instability. तो power sharing is good way to ensure stability of political order. तो इतनी सारी समस्याएं हो, उन सारी समस्याओं से निजात पाने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि आप क्या कर दो, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए पावर को ही शेयर कर दो, सीधी सी बात, ठीक है। Imposing the will of majority community over others may look like an attractive option in the short run, but in the long run it undermines the unity of nation. This is another point, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि आप पावर शेयर नहीं कर रहे हो और मेजोरिटी जो है, मेजोरिटी की जो मेजोरिटी का जो आइडिया है ना उसको इंपोज कर रहे हो, तो शॉर्ट रन में तो अच्छा लग रहा है कि हाँ मार पीट के आपने समझा दिया, लेकिन लॉन्ग रन में क्या है वो काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि क्या होता है बूंद बूंद से घट भरता है, और एक समय के बाद में जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है ना, वो माइनॉरिटी कम्युनिटी क्या करेगी, माइनॉरिटी कम्युनिटी सहते सहते फिर क्या करती, रिटेलिएट करती, जैसे हमने तमिल्स के केस में देखा है, ठीक है। तो डिस्क्रिमिनेशन 1956 से चला आ रहा था, आखिरकार जाते जाते क्या है एटीज नाइंटीज तक, ठीक है, नाइनटीन एटीज नाइनटीन नाइंटीज तक वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में कन्वर्ट हो गई माइनॉरिटी, ठीक है। तो ये समस्या रहती। तो imposing the will of majority community over others may look like an attractive option in the short run, short run में बढ़िया लगेगा, but in long run it turn it undermines the unity of nation, ठीक है। फिर क्या होता है कि जो आ, कह सकते हैं अनदर ग्रुप है, ठीक है, जिसके ऊपर जो माइनॉरिटी ग्रुप है जिसके ऊपर इंपोज किया जा रहा है मेजोरिटी ओपिनियन को, वो क्या करता है, एलिनिएटेड फील करने लगता है, जैसा हमने श्रीलंका के केस में देखा था, ठीक है। Tyranny of the majority is not just oppressive for the minority, it often brings ruins to the majority as well. अब this is the most important point, ठीक है। Why what are the uh, why power sharing is a prudential act, ठीक है। प्रूडेंशियल एक्ट क्यों है? क्योंकि आप जब मेजोरिटी का विल, मेजोरिटी का ओपिनियन इंपोज करते हो ना, तो उसका एक सबसे बड़ा घाटा क्या होता है पता है कि माइनॉरिटी तो सफर करती ही करती है, लेकिन माइनॉरिटी जब रिटेलिएट करेगी ना, मतलब आप क्या करोगे, आप किसी के आप किसी के ऊपर हमला करोगे तो वो भी तो आप चार घुसे मारोगे, एक घुसा वो मारेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि मेजोरिटी माइनॉरिटी दोनों को ही नुकसान होता है, ठीक है। वॉर नेवर ब्रिंग्स पीस, ठीक है, it is a notion created for the peace की लड़ाई लड़के हम क्या शांति ले आएंगे, लेकिन लड़ाई लड़ने से आप शांति भंगी तो कर रहे हो एक तरह से, लड़ाई लड़के शांति कहां से पालोगे आप, कितनों का घर उजाड़ दोगे। तो उसी तरह से क्या है कि मेजोरिटी जो है, मेजोरिटी कि टेरेनी जो होती है, टेरेनी मतलब क्या है कि उनका दबदबा, उनका कह सकते हैं एक तरह से अत्याचार जो होता है, वो मेजोरिटी का जो अत्याचार है वो सिर्फ माइनॉरिटी को नुकसान नहीं पहुंचाता है, उससे मेजोरिटी कम्युनिटी को भी सफर करना पड़ता है। तो जैसे अब सिविल वॉर हुआ तो उसमें तमिल्स ने भी सफर किया और सिन्हालाज ने भी सफर किया। सीधा सा खेल क्या था कि आप पावर को शेयर कर देते, ठीक है। तो these are the potential prudential reasons. अब देखो क्वेश्चन किसी भी तरह से आ जाए, Why power sharing is desirable, moral reason, prudential reason आपने वो बता दिया, ठीक है, मतलब ये प्रूडेंशियल है, ये मॉरल है, ठीक है, प्रूडेंशियल रीजन मॉरल रीजन बता दिया। आप प्रूडेंशियल रीजन को स्पेसिफिकली एक्सप्लेन करने को कह दिया तो वो भी बता दिया हमने आपको, ठीक। तो अब क्या है, माथा देख के तिलक करना है, मतलब जितने नंबर का क्वेश्चन आएगा उस हिसाब से आपको कंटेंट लिखना रहेगा, फाइन। और अब इसको एमसीक्यू टाइप में भी बनाया जा सकता है, प्रूडेंशियल रीजन कौन सा है कौन सा नहीं है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है, वो चीजें। अब मॉरल रीजंस की अगर हम बात करें, moral reasons for power sharing, तो power sharing is the very spirit of democracy as you know this, ठीक है। Power sharing is the very spirit of democracy, मैंने बताया था कि सिर्फ डेमोक्रेसी नाम मात्र की डेमोक्रेसी रखने से कोई मतलब नहीं है आपको उस अगर आप ऐसे है ना कि अगर आप क्या हो, अगर आप एक तरह से बोल रहे हो कि you are a democratic country, then you should reflect those attributes. तो वो रिफ्लेक्शन कब होगा, जब पावर शेयर होगी। तो power sharing is the very spirit of democracy, ठीक है। A democratic rule involves sharing power with those affected by its exercise and who have to live within its effect. Uh, अब क्या हो रहा है कि एक डेमोक्रेटिक रूल क्या होता है पता है, डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी क्या होती है, democracy to the people, by the people, for the people होती है, ठीक है। तो अब आप अगर यहां पे समझेंगे ना, तो डेमोक्रेसी में पावर किसके पास होना चाहिए, जनता के पास होना चाहिए। तो जनता में सिर्फ मेजोरिटी या सिर्फ माइनॉरिटी नहीं आती है, सभी प्रकार की जनता जनार्दन आती है, तो सभी को पावर मिलना चाहिए, ठीक है। तो democratic rule involve sharing power with those affected by its exercise, ठीक है। तो हर इंसान जो उस पावर की एक्सरसाइज से क्या हो रहा है, इन्फ्लुएंस हो रहा है, इफेक्ट हो रहा है, तो उसको पावर मिलना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि पावर शेयर होना चाहिए। This is the basic spirit of democracy. आ रहा है ना समझ में? तो डेमोक्रेटिक सेटअप में power sharing तो क्या हो जाता है, एक बेसिक आइडिया हो जाता है। People have a right to be consulted on how they are to be governed. अब आप जनता जो है जिसके ऊपर पावर शेयर करने वाले हो, तो ये उनका अधिकार है, उनसे पूछा जाए कि उन्हें कैसे गवर्न किया जाए। You should give them the power, जैसे वोटिंग राइट हो गया, ठीक है। A legitimate government is one where citizens through participation acquire a stake in the government, in the system. तो अब क्या होगा कि एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट ही वही होगी। अब जैसे मान लो सिन्हाला लीडर्स है, सिन्हाला लीडर्स को अगर मान लो कि सिर्फ सिन्हाला ने, सिन्हालाज ने ही वोट किया होता, तमिल्स ने एक भी वोट नहीं दिया होता, तो भी सिन्हाला लीडर्स पावर में आ जाते। और उसके बाद में क्या होता, सिन्हाला लीडर्स पावर में आने के बाद में अत्याचार करते तमिल्स के ऊपर, जिन्होंने किया भी, ठीक है। तो वो चीज क्या दर्शा रही है कि वो गवर्नमेंट एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है। क्यों लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है? Though it is elected by the people, लेकिन जिन लोगों ने चुना है उनके अलावा भी तो और भी लोग थे जिनके ऊपर आप क्या कर रहे हो, लॉज इंपोज कर रहे हो, तो उनकी बात भी तो मानो, ठीक है, उनको भी पावर तो दो। तो उस तरह से क्या है, legitimate government is one where citizens through participation acquire stake in the system. तो सभी को पार्टिसिपेशन का मौका मिले, ठीक है, सभी को क्या मिले, एक तरह से कह सकते हैं कि सभी के पास ये पावर हो कि they can also become the part of this system, ठीक है। So these are the moral and prudential reasons. I hope the concept is clear. आपको एक बड़ी पिक्चर समझ में आ गई कि मॉरल रीजंस क्या है, प्रूडेंशियल रीजंस क्या है, why power sharing is desirable में मॉरल और प्रूडेंशियल दोनों समझ में आया। तो we can conclude with this, while prudential reasons stress that power sharing will bring out better outcomes. तो prudential reason simple सा है कि आप पावर शेयर कर दो, समझदारी भरा वाला काम है, तो उससे आउटकम बेटर ही आएंगे, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं होगी, वायलेंस नहीं होगा, ठीक है, चांसेस ऑफ कंफ्लिक्ट जो है उसको आप बहुत रिड्यूस कर दोगे और मेजोरिटी और माइनॉरिटी दोनों ही विन विन सिचुएशन में रहेगी, ठीक है, तो बेटर आउटकम प्रोड्यूस होंगे, प्रूडेंशियल रीजन ये कहता है, ठीक है।
मॉरल रीजन एम्फसाइज, ठीक है, emphasize the very act of power sharing is very valuable. और मॉरल रीजन ये कहता है कि ये नैतिकता भरा हुआ एक कदम होगा कि अगर आप पावर शेयर करें, क्योंकि डेमोक्रेसी की आत्मा ही किस चीज में है, power sharing में है। ये कहानी थी सिंपल सी जो हमने आपको समझानी थी, आशा करता हूं समझ में आई। Everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. ये रहा इस चैप्टर का लास्ट वीडियो जिसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ेंगे what are the different forms of power sharing. Very simple, forms of power sharing क्या है, क्यों पढ़ना है पहले वो समझो। आपने क्या देखा, देखो आपने पूरा चैप्टर पढ़ा, पूरे चैप्टर में आपने देखा कि आखिरकार Power Sharing क्या है, Power Sharing क्या है, बेल्जियम के कंटेक्स्ट में आपने देखा, श्रीलंका के कंटेक्स्ट में आपने देखा, तो ये दोनों एग्जांपल्स आपको समझ में आया कि पावर शेयर करना क्यों जरूरी है। फिर हमने एक स्पेसिफिक टॉपिक भी पढ़ लिया कि why power sharing is desirable, moral potential reasons, सारा सब कुछ कंप्लीट कर चुके हैं। अब बारी आती है किस चीज की, अब बारी आती है कि आखिरकार पावर को आप शेयर कैसे करोगे। Power Sharing बहुत जरूरी है, ठीक है, बढ़िया है, लेकिन आप पावर को शेयर कैसे करोगे, दिस इज द क्वेश्चन. तो इस टॉपिक की सिग्निफिकेंस समझ लो। सिग्निफिकेंस क्या है कि हम इस टॉपिक में ये पढ़ने वाले हैं कि what are the different ways through which power can be shared. Power को शेयर करना, जैसे हमने देखा बेल्जियम के केस में क्या होता है, पावर किसके साथ शेयर करते हैं, मतलब ऐसा कोई इंसान थोड़ी कि ले ले तू, तू ले ले पावर थोड़ी सी, नहीं, पावर शेयर करने में भी आपको डिफरेंट अरेंजमेंट्स को देखना होगा कि आप क्या कर रहे हैं, different levels of government, central government और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में पावर शेयर कर रहे हो। आप देख रहे हैं कि अलग-अलग जो लिंग्विस्टिक ग्रुप्स हैं, मतलब अलग-अलग सोशल ग्रुप आ गए, जैसे सिन्हालाज और तमिल्स के बीच में पावर शेयर नहीं हुई है, लेकिन बेल्जियम में आपने क्या देखा कि फ्रेंच और डच स्पीकिंग पॉपुलेशन जो उनके बीच में पावर शेयर कर दिए। तो आप क्या कर रहे हैं, अलग-अलग सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर कर रहे हैं। इनफैक्ट आप क्या कर रहे हैं, सिन्हालास के लिए गवर्नमेंट, मतलब, अ, फ्रेंच के लिए गवर्नमेंट बना रहे हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट, आप एक क्या कर रहे हैं, डच के लिए कम्युनिटी गवर्नमेंट बना रहे हैं। तो उस तरह से पावर शेयर करने के भी तरीके होते हैं। अब सिंपल सी चीज ये है कि हम इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या तरीके हैं जिनसे हम पावर शेयर कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा पहले बैकग्राउंड समझो। तो power sharing and the idea associated with, क्या होता है ना कि हमने जिस चीज के साथ स्टार्ट किया था, पता नहीं कितने लोगों को ध्यान है, लेकिन ये बात मैंने बताई थी क्या कि पावर शेयर करना ऐसा लगता है ना नेगेटिव वर्ड है। नेगेटिव कैसा कि यार हमारा कुछ कम हो रहा है, ठीक है, आपके पास पावर थी एक किलो, आपने उस पावर में से क्या कर दिया, ढाई सौ ग्राम किसी को दे दिए। तो Power Sharing एक तरह से क्या होता है, वो आपको ऐसा लग रहा है ना कि आपके पास तो कुछ कम हो रहा है, तो फिर Power Sharing अच्छा कैसे हो सकता है। तो यहां पे अच्छा ऐसे हो सकता है कि जो शुरुआती दौर रहा है तो उसमें ऐसा माना जाता था, Power Sharing को लेके क्या आइडिया रहता था कि all power of a government must reside in one person और वन ग्रुप, ठीक है। तो इनिशियली क्या माना जाता था कि सारी पावर एक ही इंसान के पास हो, तभी तो राजा महाराजा हुआ करते थे। राजा ने बोल दिया कि हाँ ऐसा करते हैं, बस रातों रात क्या होता था, आर्मी दौड़ लगा देती थी, ठीक है। तो पहले ऐसा सिस्टम चलता था कि ये माना जाता था कि सारी पावर एक इंसान के पास रहे। मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होती थी, जहां पे आप जैसे देखोगे तो वन मैन आर्मी टाइप से खेल रहता था। और ऐसा क्यों रखा जाता था, ताकि ऐसा माना जाता था कि एक इंसान के पास पावर रहेगी तो डिसीजन फटाफट ले लिए जाएंगे, ठीक है। When you are when you are dispersing the power into the multiple centres, आप बहुत सारे लोगों के बीच में पावर शेयर कर लोगे तो डिसीजन लेना मुश्किल हो जाएगा, ऐसा माना जाता था। लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों? क्योंकि with the emergence of democracy, समझ पा रहे हो ना? What are the ideas associated with power sharing? कि initially there was a notion regarding power sharing कि पावर शेयर करोगे तो you will be not, you will be not in a position to take the decisions very fast, ठीक है, जल्दी जल्दी आप निर्णय नहीं ले पाओगे। लेकिन with the emergence of democracy, ठीक है, डेमोक्रेसी के, uh, कह सकते हैं प्रकट उत्सव के साथ में क्या होता है, डेमोक्रेसी के आने के साथ में क्या होता है, पीपल, मतलब डेमोक्रेसी आई, डेमोक्रेसी के साथ में क्या आइडिया आया, डेमोक्रेसी के साथ में आइडिया ये आया कि people are the source of all political power, democracy is to the people, for the people, by the people, ठीक है। तो आप यहां पे अगर समझोगे तो डेमोक्रेसी क्या कह रहा है कि सब कुछ जनता जनार्दन ही है। तो डेमोक्रेसी के साथ जब ये आइडिया इमर्ज हुआ कि people are the source of all political power, अब इसके चलते ये भी फिर जब आप ये मान रहे हो कि people are the source of all political power, तब आप ये भी मानोगे और मानना पड़ेगा कि वो पावर जो है लोगों में ही रहना चाहिए, लोगों के पास ही रहना चाहिए, ठीक है। आप एक इंसान को सारी पावर नहीं दे सकते हो, ठीक। तो everyone has a voice in shaping of public policies और उसके चलते everyone should be provided with power, ठीक है। देयरफॉर इट वाज एसेंशियल, आप यहां पे कह सकते हैं therefore power sharing, therefore power sharing, ठीक है, बिकेम एसेंशियल, ठीक है, therefore power sharing became essential. तो उस तरह से क्या है, ये आइडिया इमर्ज हुआ यहाँ पे कि power sharing जो है वो power sharing का आइडिया इमर्ज कैसे हुआ, ये तो आपको समझ में आ गया। अब हम देखते हैं कि पावर शेयर कैसे की जाती है। देखो तो इन मॉडर्न डेमोक्रेसीज, क्योंकि डेमोक्रेसी आई तभी power sharing का आइडिया आया, ठीक है। तो in modern democracies power sharing arrangements can take many forms. अब देखो, पता है एक चीज बता दूं मैं आपको, सुनो अच्छे से समझना मेरी बात, कि जब आप बहुत अटेंटिवली पढ़ते हो ना तो हर चीज जो आप पढ़ते हो आपको कहीं ना कहीं टॉपिक को कनेक्ट करने में मदद करवाती है। अभी दो मिनट में कनेक्ट करवाता हूं। आपने हिस्ट्री पढ़ी क्लास नाइन्थ में, 10th की बात नहीं कर रहा हूँ, क्लास नाइन्थ में हिस्ट्री पढ़ी तो आपने मॉन्टेस्क्यू के बारे में पढ़ा था, फ्रेंच फिलोसोफर, फ्रेंच रेवोल्यूशन आया, तो फिलोसोफर्स ने आइडिया दिया क्या कि पावर जो होना है ना, पावर जो होना चाहिए क्या होना चाहिए, डिवीजन ऑफ पावर होना चाहिए लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी के बीच में। सुना है, पढ़ा है, ध्यान आया कुछ? तो अब देखो, तो क्या बता रहा हूं मैं कि मॉडर्न डेमोक्रेसीज, तो मॉडर्न डेमोक्रेसीज की बात अगर हम करें तो वहीं से मॉडर्न डेमोक्रेटिक आइडियाज इमर्ज हुए थे। तो इस तरह से क्या है कि डेमोक्रेसी में ही power sharing की बात की गई है। तो आप टॉपिक्स को ऐसे जोड़ पाते हो, मुझे नहीं पता कितने लोगों ने कनेक्ट कर पाए हैं मेरे साथ, लेकिन जब आप बहुत अटेंटिवली पढ़ते हो तो आप बहुत अच्छी तरह से क्या कर पाते हो, चीजों को पढ़ नहीं पाते हो, चीजों को आप जी पाते हो, आप चीजों को रिलेट कर सकते हो, आपके सामने ऐसी चीजें दौड़ रही होती है, अगर दौड़ रही है तो आप सही रास्ते पर दौड़ लगा रहे हो, ठीक है। चलो, तो in modern democracies power sharing arrangements take uh, uh, can take many forms, and what are the many forms? तो पहला जो टाइप ऑफ अरेंजमेंट है, पहला जो फॉर्म ऑफ power sharing है वो क्या है, first type of power sharing, power is shared among different organs of government. Power is shared among different organs of government. अब ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट क्या है, किडनी, मतलब ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा थोड़ी लिवर, किडनी वगैरह, हार्ट। ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट मतलब कि गवर्नमेंट में आप देखते हो तो क्या है? एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर है, जुडिशरी है। एग्जीक्यूटिव को पहचानते हो मतलब the one who executes, legislature मतलब the one who legislates, मतलब जो लॉ बनाते हैं, पार्लियामेंट में लोग हो गए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गए हमारे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हो गए, ये लेजिस्लेचर का पार्ट हो गए। जुडिशरी तो जज साहब हो गए हमारे। अब क्या होता है कि ये अलग अलग ऑर्गन है, ठीक है, गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट ऐसे रोड पे जाते हुए दिखती है कि गवर्नमेंट जा रही नहीं ना। गवर्नमेंट मतलब क्या होता है? गवर्नमेंट मतलब अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट मतलब जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस है, एग्जीक्यूटिव है, जो ऑर्गन्स है गवर्नमेंट के, जो जैसे कह सकते हैं कि जो गवर्नमेंट फंक्शनिंग को परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो उसी तरह से अगर हम बात करें तो power is shared among different organs of government. And what are the organs of government? तो ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर है, जुडिशरी है। तो these are the organs of government, ठीक है, गवर्नमेंट के ये ऑर्गन्स हो गए, इनके बीच में पावर शेयर हो रही है। अब देखो, अब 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 एक सवाल पूछ ही लेता हूं आपसे, चलो मैं बताऊं मुझे कि कौन आगे है कौन पीछे है, मतलब कौन सुपीरियर है कौन इंफीरियर है। तो आप क्या बोलोगे, नहीं सर तीनों ही अपनी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, तीनों ही अपनी अपनी जगह बराबर है, ठीक है, बराबर है, और तीनों की ही आ, मतलब कोई फर्स्ट या कोई सेकंड नहीं है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव अपना काम कर रहे हैं कि वो एग्जीक्यूट करते हैं जो भी लॉज बनाए जाते हैं किसके द्वारा, लेजिस्लेचर के द्वारा, और जुडिशरी ये देखता है कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव क्या अपनी बॉर्डर से बाहर ना निकले, ठीक है, वो कॉन्स्टिट्यूशन में वो बताता है कि क्या सही है क्या गलत है, इंटरप्रेट करता है कॉन्स्टिट्यूशन को। तो इस तरह से क्या है, तीनों ही अपने अपने ब्रैकेट में काम कर रहे हैं, तीनों ही क्या है सेम लेवल पे काम कर रहे हैं। तो इसे हम क्या कहेंगे, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर कहेंगे। तो the first form of power sharing क्या है, when power is shared among different organs of government. What are the different organs of government? Executive, judiciary, legislature, ठीक है। And here what we are observing that power is divided horizontally between the different organs of government. तो horizontal distribution of power यहां पे आपको समझ में आया, ठीक है। Such a separation ensures that none of the organs can exercise unlimited power. और ये जो सेपरेशन है ये क्या दर्शाना चाहता है, ये सेपरेशन सिंपल सी चीज दर्शाना चाहता है कि कोई भी एक ऑर्गन बड़ा नहीं है, कोई भी दूसरा ऑर्गन छोटा नहीं है, सारे ऑर्गन जो है उनके पास में क्या है, समान रूप से पावर है, और each organ checks the others. तो यहां पे क्या है, each organ checks the others में जैसे एग्जीक्यूटिव मैंने बताया ना, एग्जीक्यूटिव अपनी इच्छा से कुछ नहीं कर सकता है, लेजिस्लेचर जो लॉ बनाएगा वो एग्जीक्यूटिव करेगा, ठीक है, और जुडिशियरी ये देखेगी कि लेजिस्लेचर कुछ भी लॉ ना बना दे, तो एक दूसरे को चेक कर रहे हैं वो, ठीक है। तो this results in the balance of power. अब क्या है, जब आप एक दूसरे को चेक कर रहे हैं तो कोई अनलिमिटेड पावर का इस्तेमाल नहीं करेगा। अब अनलिमिटेड पावर का इस्तेमाल नहीं करेगा मतलब क्या है, बैलेंस बना दिया आपने, ठीक है, बैलेंस बना दिया। तो ultimately we can say the first form of power sharing is when power is shared among different organs of government. What are the different organs of government? Which are uh, different organs of government uh, government are uh, legislature, executive, judiciary, ठीक है। और ये क्या दर्शा रहा है, horizontal form of power sharing को दर्शा रहा है। This horizontal form of power sharing, ठीक है, explains the system of checks and balances, ठीक है। तो चेक्स एंड बैलेंसेस का सिस्टम आपको देखने को मिलेगा जहां पे हर ऑर्गन क्या है दूसरे ऑर्गन के ऊपर चेक लगा रहा है और उससे क्या एक बैलेंस ऑफ पावर बना हुआ है, ठीक है। तो this is the first form of power sharing, this is the first form of power sharing. समझ में आया? ये पहला फॉर्म ऑफ power sharing हो गया। दूसरा देखो क्या है, Power, power can be shared among government at different levels. अब गवर्नमेंट एट डिफरेंट लेवल्स तो एक फॉर्म हुआ। दूसरा form of power, power sharing क्या है कि आप देखते हैं ना, तो गवर्नमेंट क्या है, आपने बेल्जियम के केस में भी देखा था कि गवर्नमेंट जो है हमारी वो सेंट्रल लेवल पे भी है, ठीक है, प्रोविंशियल लेवल पे भी होती है जिसे हम स्टेट लेवल कहते हैं। तो एक गवर्नमेंट क्या होगी आपकी, एक गवर्नमेंट जो होगी वो पूरी कंट्री के लिए होगी। फिर दूसरा क्या होगा, स्पेसिफिक रीजन्स के लिए गवर्नमेंट होगी। उसमें भी क्या होता है, स्पेसिफिक रीजन में भी जो सब रीजन होते हैं तो लोकल लेवल पे भी गवर्नमेंट होती है, पंचायत, म्युनिसिपैलिटीज वगैरह, ठीक है। तो these are the different levels of government, ठीक है। तो गवर्नमेंट के दिस डिफरेंट क्या हो गए, लेवल्स आ गए। अब ये डिफरेंट लेवल्स आपको जो देखने को मिल रहे हैं, तो एक पूरी कंट्री के लिए, एक स्टेट के लिए, एक लोकल लेवल पे, जैसे हम इंडियन कंटेक्स्ट में पढ़ते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, लोकल गवर्नमेंट होती है। तो ये क्या हो गया, तीन लेवल पे गवर्नमेंट है, ठीक। तो ये आपको क्या देखने को मिल रहा है, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है ना सिस्टम का। तो वही वाली बात है कि गवर्नमेंट आपको कहीं रोड पे जाते हुए दिखेगी नहीं कि ये जा रही है, स्टिकर लगा है कि हाँ ये गवर्नमेंट है। वो क्या है, वो हम फंक्शनिंग के फॉर्म में ऑब्जर्व करते हैं। कोई एक इंसान गवर्नमेंट नहीं होता है या नहीं होती है, ठीक है, अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं, अलग अलग लेवल्स होते हैं गवर्नमेंट के। तो वही चीज आपको देखने को मिल रही है कि गवर्नमेंट आपको ऐसे वर्टिकल फॉर्म में भी देखने को मिलेगी, सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, लोकल लेवल पे। तो और ये वर्टिकल फॉर्म में देखने को मिल रही है, तो जब इनके बीच में पावर शेयर होगी कि स्टेट का अपना एक एरिया है, ठीक है, स्टेट का अपना क्या है, फेडरल डिवीजन ऑफ पावर है, कि मतलब स्टेट गवर्नमेंट किन मुद्दों पे निर्णय ले सकती, किन मुद्दों पे नहीं ले सकती, ये चैप्टर टू में आप पढ़ोगे, और चैप्टर टू में आप ये सारी चीजें पढ़ोगे। तो फेडरल डिवीजन ऑफ पावर होता है, अपना अपना ज्यूरिसडिक्शन होता है। तो ये क्या है, आप वर्टिकल लेवल पे पावर को शेयर कर रहे हैं, तो इसे क्या कहेंगे हम, vertical form of power sharing कहेंगे, ठीक है। और vertical form of power sharing कहां देखने को मिलता है, फेडरल गवर्नमेंट्स में देखने को मिलता है, ठीक है। तो in a federal government power is shared between the general government for the entire country and government at the provincial और रीजनल लेवल। तो प्रोविंशियल और रीजनल लेवल पे जो गवर्नमेंट होती है, तो अब जब आप क्या कर रहे हैं, इस तरह से पावर शेयर कर रहे हैं, वर्टिकल लेवल पे पावर शेयर कर रहे हैं, तो यू आर, uh, मतलब federal, federal system of division of power या फिर federal government is the example of this type of power sharing arrangement, ठीक है, this form of power sharing arrangement. तो अब यहां पे समराइज करते देखो, सिंपल सी चीज है, याद रखना इसको, समझना। क्या समझना कि हमने देख लिया पावर को शेयर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। किस तरह से कर सकते हो, तो आपने पहला देखा कि आप पावर को हॉरिजॉन्टल लेवल पे शेयर कर दो, चेक्स एंड बैलेंस बना रहेगा, और यही कीवर्ड्स हैं। अगर थ्योरी पार्ट पे क्वेश्चन आता है ये, तो आपको यही आंसर लिखना होगा, और क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन सब टॉपिक में भी बन जाता है। सब टॉपिक में कैसे कि explain the form of power sharing among different organs of government, ये थ्योरी पार्ट पे ऐसा क्वेश्चन बन गया, ठीक है। अब बड़ा क्वेश्चन एक जो बन सकता है, तो what are the different forms of power sharing पे बन गया। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्या है कि ये जो सारे स्टेटमेंट्स जो कंसेप्ट समझा रहा हूं, अब अगर मान लो एक डैश करके आगे डैश, या फिर ऐसा आ गया चलो कि चेक्स एंड बैलेंस, ठीक है, चेक्स एंड बैलेंस जो है वो किस फॉर्म ऑफ power sharing में आपको देखने को मिलता है, तीनों दे दिया उन्होंने ऑप्शन में कि power, power sharing among different levels of government, different organs of government, ठीक है, इस तरह से ऑप्शन चार बना के दे दिया आपको। फिर क्या चूज करोगे, चेक्स एंड बैलेंस कहां देखने को मिलता है, तो क्वेश्चन तो बहरूपिया है, ठीक है, क्वेश्चन बहरूपिया है, वो किसी भी तरह से आ सकता है, आपको कंसेप्ट पकड़ना है, ठीक है, क्वेश्चन के पीछे मत भागो, कंसेप्ट के पीछे भागो, कंसेप्ट पकड़ लिया तो क्वेश्चन आपके पीछे पीछे भागेगा फिर, ठीक है।
चलो, तो उस तरह से क्या है, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, दू-, आ, दूसरा फॉर्म ऑफ power sharing हमने देख लिया, जिसमें हमें ये समझ में आया कि हाँ वर्टिकल लेवल पे power sharing हुई, इससे इसके एग्जांपल, अ, फेडरल गवर्नमेंट हो गया, ठीक। अ, फेडरलिज्म के आइडिया को दर्शाता है, ये हम नेक्स्ट चैप्टर में और अच्छे से पढ़ेंगे federalism. Third form of power sharing क्या है, तो देखो power may also be shared among different social groups. Power may also be shared among different social groups. And what do you understand by social groups? Social groups क्या होता है, सवाल ये आता है ना, मतलब सोशल साइंस पढ़ने वाले लोग नहीं, ठीक है। सोशल ग्रुप्स का मतलब ये होता है groups based on the basis of religion, language, caste, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जब आप क्या कर रहे हैं, किसी एक सोशल एट्रीब्यूट को, एक सामाजिक एट्रीब्यूट को आप क्या कर रहे हैं, ठीक है, अ, बेसिस मान के चल रहे हैं कि वो लैंग्वेज हो गया, तो अलग-अलग लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप, सिनालास थे, तमिल्स थे, अलग-अलग लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप में, अ, आप क्या देखेंगे, अलग-अलग लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप में आप देखेंगे कि, अ, डच स्पीकिंग थे, जर्मन स्पीकिंग थे, फ्रेंच स्पीकिंग थे। अब क्या हो रहा है, जब आप इनके बीच में पावर शेयर करते हो ना, तो वो क्या होता है, वो third form of power sharing हो रहा है कि when you are sharing the power among different social groups. अब सवाल ये आता है कि क्यों करना है, वो भी समझाऊँगा मैं, उसके एडवांटेज भी। इसका एग्जाम्पल क्या लिखेंगे आप, देखो थ्योरी पार्ट में आपको क्या रखना है, चीजों को बहुत ही keep it short and simple, आया समझ में, ये बताना चाह रहे हैं। तो keep it short and simple. Theory part पे आपको क्या करना रहेगा, आपको वहाँ महाभारत नहीं लिख के आना है जितनी मैं बता रहा हूँ, आपको समझ में आई, ठीक है, दिमाग में छप गया, बढ़िया है आपको, लेकिन उसे लिखना उतना ही है जितना रिक्वायर्ड है। समय बचाओ ना, मतलब ऐसा थोड़ी ना कि चार घंटे या फिर आठ घंटे दस घंटे मिले कि बैठ के लिखते रहो। तो आपको अगर third form of power sharing लिखना है थ्योरी पार्ट पे, सिंपल लिखेंगे आप क्या कि when power is shared among different social groups, social groups can be, uh, based on the basis of, uh, या फिर कह सकते हैं social groups are the groups based on the basis of religion and language, ठीक है। Community government in Belgium is a classical example of, uh, power sharing among different social groups, simple, very simple, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, power sharing का आपने थर्ड फॉर्म बता दिया है। अब इसमें अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन बनता है कि आप यही power sharing को बताओ कि how power is shared among different social group, तो आप उसमें बताएँगे क्या कि power sharing जो है, तो जैसे आप, आप देखते हैं हमारी कंट्री में अलग-अलग सोशल ग्रुप कास्ट के बेसिस पे होते हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, हमने कास्ट के बेसिस पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व कर दिए कुछ, अ, जैसे शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए। तो ये क्या हो रहा है, ये हम उनके लिए अगर कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व कर ले तो ये इनइक्वालिटी के, मतलब इक्वालिटी के प्रिंसिपल का वॉयलेशन नहीं है, ये इनइक्वालिटी नहीं है। ये क्या है कि आप जो पीछे रह गए लोग उन्हें एम्पावर कर रहे हो, आप क्या कर रहे हैं, सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर कर रहे हो, ठीक है। और वही वाली बात है कि अगर इन्हें पावर नहीं दोगे, मेजोरिटी के पास में सारी पावर रह जाएगी, तो ये एलिनेटेड फील करेंगे, कल को फिर क्या होगा, श्रीलंका जैसी स्थिति बन जाएगी, ठीक है। तो in some countries there are constitutional and legal arrangements where socially weaker sections and women are represented in legislature and administration. जैसे आप देखोगे तो लोकल लेवल पे जो इलेक्शंस होते हैं पंचायत वगैरह के, ये सारी चीजें आप फेडरलिज्म में पढ़ोगे, और तो वहाँ पे क्या है, विमेन के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए आ, क्या है, सीट्स रिजर्व्ड है, तो इन्हें रिजर्व्ड कंस्टिट्यूएंसीज भी कहते हैं, जो आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ के आए हो। तो third form of power sharing कितना ध्यान रखना है, when power is shared among different social groups, ठीक है, social groups can be based on the basis of religion, language. Community government Belgium का एक एग्जांपल लिखोगे। फिर उसके अलावा अगर आपको लिखना आता, लिखने को आता है तो आप क्या लिख सकते हैं कि सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर करने का कुछ देशों में क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल अरेंजमेंट होता है, जैसे रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी का एक आइडिया होता है। And what are the advantages of sharing power among different social groups? तो एडवांटेज क्या हो सकते हैं, देखो दिस टाइप ऑफ अरेंजमेंट, मतलब when power is shared among different social groups, this type of arrangement is meant to give space in the government and administration to diverse social groups whose, uh, who otherwise would feel alienated from the government. तो अब क्या होता है कि अगर मान लो किसी ग्रुप को आप मेन स्ट्रीम सोसाइटी में इंक्लूड नहीं कर रहे हो, फॉर एग्जांपल जैसे ट्राइबल सोसाइटीज हैं, तो ये हमारा देश है, ठीक है, ट्राइबल सोसाइटीज यहाँ पे कंसंट्रेटेड है, कंट्री पूरी चल रही है, कंट्री पूरी चल रही है, कंट्री में हर मतलब कंट्री के हर रीजन से क्या इंसान आया हुआ है और वो कंट्री के एडमिनिस्ट्रेशन में, गवर्नमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, उनके इंटरेस्ट के बारे में सोचा जा रहा है। अगर आप इन्हें इंक्लूड नहीं करोगे तो ये अपने आप को कंट्री का पार्ट थोड़ी ना मानेंगे, उल्टा इन्हें ऐसा लगेगा कि कंट्री तो उनके साथ में डिस्क्रिमिनेट कर रही है, एलिनिएटेड फील करेंगे, वो कटा हुआ महसूस करेंगे। और इसी के चलते क्या है कि इसी के चलते जैसे आप देखोगे तो श्रीलंका में क्या हुआ, तमिल्स को ऐसा लगा कि हमारे इंटरेस्ट को रिफ्लेक्ट नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन क्या है कि power should be shared with them, उन्हें आप क्या करो, उन्हें मौका दो कि वो गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट बने। And how this can be ensured, तो ये इंश्योर ऐसे किया जा सकता है जब आप कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व कर दो उनके लिए। आया समझ में? तो ये वाली कहानी रहती है। फिर क्या है, एडवांटेज बता रहे हैं कि क्यों डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर किया जाना चाहिए। This method is used to give minority communities a fair share in power. तो जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज होती है उनके लिए वैसे ही डिफिकल्ट हो जाता है टू कम इन पावर, ठीक है। तो अब उन्हें पावर में लाने के लिए उनका जो फेयर शेयर होगा वो आप दे सकते हैं with the help of power sharing among different social groups. I hope this form of power sharing is also clear. चौथे की बात करते हैं। चौथा फॉर्म ऑफ power sharing क्या है देखो, तो चौथा फॉर्म ऑफ power sharing जो है इसमें कंफ्यूजन भी रहता है, रहता है ना, मुस्कुराओ, ठीक है। तो चौथा फॉर्म ऑफ power sharing जो है तो वो क्या है, power can be shared by political parties, pressure groups and movement, ठीक है। तो power can be shared by political parties, pressure groups and movements. अब देखो क्या है, पॉलिटिकल पार्टीज भी है, प्रेशर ग्रुप्स भी है, मूवमेंट्स भी है। प्रेशर ग्रुप मतलब क्या है, वही इंटरेस्ट ग्रुप, जो आप बुक में आपको इंटरेस्ट ग्रुप दिखा और बच्चे पूछते हैं कि सर प्रेशर ग्रुप और इंटरेस्ट ग्रुप क्या है, तो प्रेशर ग्रुप और इंटरेस्ट ग्रुप का सिंपल सा है कि कंटेक्स्ट के हिसाब से क्या किया जाता है, उसका शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। इंटरेस्ट ग्रुप मतलब क्या है कि आप जब किसी का इंटरेस्ट रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, जैसे ट्रेड यूनियन वाले हो गए, फार्मर्स यूनियन हो गई, ठीक है, आ, फिर कह सकते हैं कि क्या कि सिविल सर्वेंट्स का क्या हो गया, लॉबी हो गया, तो वो इंटरेस्ट ग्रुप है, मतलब वो उस ग्रुप के इंटरेस्ट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है। स्पेसिफिकली उन ग्रुप जैसे कंडक्टर्स जो है, ठीक है, बस ड्राइवर्स जो है, तो उनका एक ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी एक एसोसिएशन है, यूनियन है, तो वो क्या है, वो बस ड्राइवर्स के इंटरेस्ट को रिफ्लेक्ट करती है यूनियन, ठीक है। तो उसी तरह से अगर जिस देखेंगे तो अब क्या होता है, जब उनके इंटरेस्ट को रिफ्लेक्ट करती है तो गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाती है कि क्या है कि बस ड्राइवर्स के बारे में सोचा जाए। तो वो जब उस इंटरेस्ट मतलब उस ग्रुप के बारे, उस ग्रुप के इंटरेस्ट के बारे में प्रेशर बनाने लगती है ना, तो वो प्रेशर ग्रुप का काम करने लगते हैं। तो इंटरेस्ट ग्रुप और pressure group both the things are same. Political parties को आप जानते ही हो, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज झंडा लेके आ जाते हैं जब चुनाव होते हैं, तो उसके बाद में पता नहीं कहाँ चले जाते हैं, ठीक है, वो हो गए। उसके बाद में मूवमेंट्स की अगर हम बात करें तो मूवमेंट्स मतलब क्या होता है कि ये प्रेशर ग्रुप्स जब क्या करते हैं अपनी डिमांड को मनाने के लिए किसी प्रकार का क्या करते हैं, किसी प्रकार का आंदोलन छोड़ देते हैं, तो वही मूवमेंट्स बन जाते हैं। एक एग्जांपल देता हूं, जैसे इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंटलिस्ट जो हैं, इन्वायरमेंटलिस्ट इन्वायरमेंट के, इन्वायरमेंट के बारे में सोचते हैं तो वो क्या है, इन्वायरमेंट का एक इंटरेस्ट ग्रुप हो गया, ठीक है, इन्वायरमेंट का एक इंटरेस्ट ग्रुप हो गया। अब वही क्या करते हैं, जब गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाने की कोशिश करते हैं तो वो इन्वायरमेंटलिस्ट का प्रेशर ग्रुप कहलाता है, ठीक है। और जब जैसे क्या होता है नर्मदा बचाओ आंदोलन जैसे बन जाते हैं तो वही क्या है, इन्वायरमेंटलिस्ट के द्वारा, इन्वायरमेंटलिस्ट ग्रुप के द्वारा मूवमेंट्स कन्वर्ट कर दिए जाते हैं। तो अब बात जो आ रही कि ये सारे जो हम सेक्शन पढ़ रहे हैं कि power can be shared among different political parties, political parties are also type of pressure group, ठीक है। The only fact remains this, the only fact which distinguishes them from pressure group is what, कि they came in power. Political parties struggle करती है और वो पावर में आ जाती है, वो गवर्नमेंट खुद बन जाती है। प्रेशर ग्रुप भी क्या होते हैं, प्रेशर ग्रुप भी कभी-कभी गवर्नमेंट, अब खैर मैं आपको ये ग्रेजुएशन लेवल पे ले जा रहा हूं, वहां नहीं जाना है हमें, अब तो यही रुक जाओ। सिंपल सी चीज है कि जो पावर्स है ना, पावर्स को शेयर किया जा सकता है पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में, प्रेशर ग्रुप्स के बीच में और मूवमेंट्स के बीच में, ठीक है। तो डेमोक्रेसी में हम क्या देखते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में क्या होते हैं, कंपटीशन होते हैं। कंपटीशन किस चीज को लेकर होता है, टू गेन पावर, ठीक है, पावर को लेकर। और उसके चलते क्या होता है, उसके चलते जैसे अगर हम देखते हैं तो such competition ensure that power does not remain in one hand. और कंपटीशन जरूरी है ना, अगर एक ही पॉलिटिकल पार्टी रहेगी, कोई कंपटीशन नहीं रहेगा तो वो जैसी भी है वही है। अब लेकिन जब मल्टीपल पॉलिटिकल पार्टीज होती है तो सब पावर चाहते हैं, और इससे क्या होता है, इससे फायदा ये मिलता है कि पावर एक इंसान के पास ना रहे, तो पावर शेयर हो रही है, पावर शिफ्ट हो रही है। शिफ्ट होने के साथ साथ में शेयर भी होती है कि मान लो कभी-कभी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज अलायंस बनाती हैं, ठीक है, तो अलायंस बना के वो एक साथ आती है, और एक साथ क्यों आती है, ताकि वो क्या कर सके, इलेक्शन कंटेस्ट करके गवर्नमेंट में आ सके, पावर में आ सके, ठीक है। तो power is shared among different political parties that represent different ideologies and social groups. तो इस तरह से यहाँ पे power sharing आपको पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में देखने को मिल रही है। And the classical example is of coalition government. Coalition government क्या होता है, अगले चैप्टर में फिर हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, यहां पे फिर समझो। लेकिन कि कोलिजन गवर्नमेंट मतलब क्या है कि जब आप क्या कर रहे हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी जो रहती है ना, तो मान लो कि अगर मान लो जैसे 200 सीट्स हैं, 200 सीट्स में से आपको गवर्नमेंट बनाने के लिए कितनी चाहिए रहेगी, तो हमारे यहाँ मेजोरिटी प्लस वन, तो 100 प्लस वन चाहिए रहेगी सीट्स। अब किसी पॉलिटिकल पार्टी को इतना नहीं मिल रहा है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को 101 सीट्स नहीं मिल रही है, तो दो पॉलिटिकल पार्टीज जिनकी सीट्स कितनी थी, एक की 60 थी और एक की 62 थी, ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज आपस में क्या कर लेती है, गठबंधन कर लेती है, कोलिजन पार्टनर्स बन जाते हैं, अलायंस बनाते हैं। तो इस तरह से क्या है, ये जो कोलिजन गवर्नमेंट होती है ना, कोलिजन गवर्नमेंट एक एग्जांपल है किस चीज का, कि power is shared among different political parties. Political parties के बीच में पावर शेयर कर ली, उन्होंने बोल दिया हाँ कि होम मिनिस्टर तुम्हारा, प्राइम मिनिस्टर हमारा, चलो गठबंधन की सरकार बनाते हैं। तो ये आया समझ में कि एक फॉर्म ऑफ power sharing क्या होती है कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स के बीच में क्या होता है, पावर शेयर होता है।
तो उसका एग्जांपल आप कोलिजन गवर्नमेंट लिख सकते हो। फिर अगर आप देखोगे तो कोलिजन गवर्नमेंट के अलावा भी क्या होता है, दूसरे बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स भी जो रहते हैं वो ऑपरेट कर रहे होते हैं देश में, जो गवर्नमेंट का पार्ट नहीं होते लेकिन गवर्नमेंट की कमिटीज में पार्ट बनते हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसीज के ऊपर प्रेशर क्रिएट करते हैं। जैसे अब क्या है कि गवर्नमेंट ने एक लॉ ले आई है, लेकिन अब क्या है वो लॉ जो है तो वो लॉ अगर फार्मर्स को ऐसा लग रहा है उनके हक में नहीं है तो वो क्या करेंगे, प्रेशर बनाएंगे ना गवर्नमेंट के ऊपर। वो प्रेशर बनाएंगे तो उससे क्या हो रहा है कि उनके पास भी पावर है कि वो गवर्नमेंट को मजबूर कर सकते हैं कि गवर्नमेंट फिर से सोचे कि आप गलत हो या सही हो, ठीक है। तो वो कहानी रहती है। तो these are the examples of different forms of power sharing and how power can be shared among different political parties, groups and movements. तो I hope the concept is clear, ठीक है, आपको ये कंसेप्ट समझ में आया कि कहानी क्या चल रही है हमारी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हुआ, ये टॉपिक भी कंप्लीट हुआ। Different forms of power sharing, चार फॉर्म ऑफ power sharing समझा हमने, एक हॉरिजॉन्टल, एक वर्टिकल, फिर दूसरा तीसरा क्या था, डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के बीच में कम्युनिटी गवर्नमेंट का एग्जांपल लिखना, और जो चौथा फॉर्म ऑफ power sharing समझा वो ये देखा कि power can be shared among different political parties, political parties के साथ साथ में क्या है, प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स के बीच में, ठीक है। So this was the whole story, I hope you enjoyed it. Magnet Brains पर इसी तरह से क्या है सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। इन सभी सब्जेक्ट्स को आप घर बैठे बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, ठीक है। करना क्या होगा आपको, यूट्यूब पर तो आपको मिल ही जाएगी चीजें, अगर आपको ढूंढने में दिक्कत जाती तो आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं। रास्ता बताऊं वो क्या है, सीधा गूगल पर जाना है, magnet brains dot com search करना है, एक वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करना है। वेबसाइट पर क्लिक करते से ही आपके सामने ये इंटरफेस आएगा, सारी क्लासेस होंगी, आप जिस भी क्लास में अपनी क्लास को सेलेक्ट कीजिए आपके सामने सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। जिस सब्जेक्ट को पढ़ना है उसे सेलेक्ट कीजिए, चैप्टर, टॉपिक, सब टॉपिक, ठीक है। घर बैठे आसानी से क्या कर सकते हो, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। और इसी के साथ हमारा चैप्टर जो होता है वो कंप्लीट होता है। Next Video से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए, जी हाँ चैप्टर कंप्लीट हुआ तो उसकी खुशी, ठीक है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ में। Till then stay connected, keep learning, thank you, thank you.